Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal Popli and इस वीडियो में हम जैसे कि आप देख ही सकते हैं डिस्कस करने वाले हैं टेस्ट पेपर सीरीज के एक पर्टिकुलर चैप्टर के टेस्ट को। अब ये सीरीज क्या है, अगर आप ये video for the very first time देख रहे हैं तो Magnet Brains चैनल पे Business Studies का इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास का पूरा का पूरा सिलेबस कवर्ड है, वन शॉट रिविजन कवर्ड है and at the same time NCERT solution भी कवर्ड है। उसके बाद हमने सोचा और क्या एक्स्ट्रा हम स्टूडेंट्स के लिए कर सकते हैं, तो हमने बनाई है आप लोगों के लिए एक test series, test paper series. इसमें हमने हर एक चैप्टर के जो भी मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होते हैं हर एक फॉर्मेट के, वो कंबाइन करके आपको टेस्ट फॉर्मेट में दिए। वो हमने आपको कम्युनिटी पोस्ट के थ्रू सप्लाई किया था, या फिर आप जो वीडियोस हैं उनके नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक वहां का देख सकते हैं, ठीक है। इन टेस्ट को आपको खुद से सॉल्व करके देखना था। उसके बाद दो दिन बाद हम आपको सोल्यूशन वीडियो प्रोवाइड करते हैं, जिससे आप चेक कर सकते हैं कि आपने जो आंसर्स मार्क किए हैं क्या वो सही से मार्क किए हैं या नहीं किए हैं, आपको कहाँ कहाँ इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक टेस्ट पेपर्स किसी भी चैप्टर के नहीं लगाए हैं तो फटाफट जाके सीक्वेंस से सारे टेस्ट पेपर्स लगाइए। सबका लिंक आपको कम्युनिटी पोस्ट के थ्रू मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स से, एज I have stated पहले भी। तो ये थर्ड से लेके ट्वेल्थ तक सारे सब्जेक्ट्स के लिए अवेलेबल है। तो अगर आपको इकोनॉमिक्स या फिर अकाउंट्स किसी भी सब्जेक्ट का लगाना है आप ये कर सकते हैं, ओके। इस पर्टिकुलर चैप्टर में हम बात करेंगे class 12 के Business Studies के Consumer Protection मतलब Chapter 12 के बारे में। इसका टेस्ट पेपर दो दिन पहले आपको मिला था, ठीक है। और इसमें किस किस तरह के क्वेश्चन थे मैं वो थोड़ा सा आपको पहले एक्सप्लेन कर देती हूँ, या फिर मैंने जनरली सारे चैप्टर्स में किस किस तरह के क्वेश्चंस रखे हैं वो मैं बता देती हूँ ताकि आपको पैटर्न समझ में आ जाए एक अच्छे से। ओके, सो मैंने हर टेस्ट में चार टाइप के क्वेश्चंस दिए हैं, फोर टाइप के क्वेश्चंस दिए हैं। इसमें सबसे पहले आएंगे आपके एमसीक्यू पैटर्न के क्वेश्चंस, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन दिए होंगे, आपको टिक करना रहेगा और वही आपका सोल्यूशन होगा। एंड then उसके बाद होंगे आपके असर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस। यहाँ पे आपको दो स्टेटमेंट्स दी रहेंगी, चार ऑप्शंस दिए होंगे, उन स्टेटमेंट्स के बेसिस पे आपको सही ऑप्शन को टिक करना है। Then आपको दिए होंगे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस, मतलब यहाँ पे आपको भर भर के लिखना पड़ेगा। बस मैंने यहाँ पे एक चीज़ नहीं की है, वो ये है कि मैंने मार्क्स नहीं अलॉट किए हैं किसी भी क्वेश्चन को। मैंने ओपन एंडेड छोड़ा है कि आपको जितना उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड आता है आप लिख दो, या फिर क्वेश्चन के बेसिस पे आप आंसर करो। अगर क्वेश्चन में लिखा हुआ है एक्सप्लेन ब्रीफली, तो आपको ब्रीफ में एक्सप्लेन करना है। कहीं लिखा हुआ है एक्सप्लेन इन डिटेल, तो वहां पे आपको एक्सप्लेन करना है बहुत ज़्यादा डिटेल में एग्जाम्पल्स की मदद के साथ। तो आपको अपनी खुद की जजमेंट इस्तेमाल करनी है। पेपर में आपको ये आइडिया मार्किंग स्कीम से पता चल जाएगा। जिस क्वेश्चन के ज़्यादा मार्क्स होंगे उसमें आप ज़्यादा कंटेंट लिखेंगे, जिस क्वेश्चन के कम मार्क्स होंगे उसमें आप कम कंटेंट लिखेंगे।
सब्जेक्टिव के बाद आएंगे केस बेस्ड क्वेश्चन, जिसमें केस स्टडीज आएंगी और उसके बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ये क्वेश्चन एमसीक्यू पैटर्न में भी हो सकते हैं, ये क्वेश्चन सब्जेक्टिव पैटर्न में भी हो सकते हैं। मतलब केस स्टडी दी हुई है, उसके बाद एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा हुआ है, या फिर केस स्टडी दी हुई है उसके बाद एक क्वेश्चन पूछा हुआ है और चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आपको सही वाला टिक करना है, ठीक है। ये सारी ही चीज़ों की अगर आप चाहते हैं कि अच्छे से आप आंसर कर पाएँ तो इसके लिए आपको हर हर एक कॉन्सेप्ट को अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। एंड मेरी मानिए consumer protection चैप्टर आपको पहले ही निपटा लेना चाहिए जल्दी से जल्दी। रीज़न बीइंग ये चैप्टर ना बहुत ईजी है and at the same time scoring भी बहुत है। मतलब इसमें ऐसी कुछ बेसिक चीज़ें लिखी हुई है जो हम आम ज़िंदगी में फेस करते हैं, तो अगर ऐसी चीज़ों के बारे में हमसे क्वेश्चन पूछा जाए तो हमारे आंसर कैसे फट से निकलते हैं, राइट। तो बस इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ लो और जल्दी से पढ़ लो, बहुत आसानी से आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो, ठीक है। चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम इस चैप्टर के, जो कि है एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। ये क्वेश्चन बोलता है, Coca Crackers Limited, a firecracker manufacturing company, launched some new products on the eve of Diwali, which attracted many customers. To meet the increased demand, the company employed children from nearby villages, and in the urgency of work, they ignored to specify safety warnings on packets of crackers. Identify which consumer right is being ignored. Right to be assured, right to be heard, right to be informed, right to seek redressal. अभी क्या बोल रहे हैं, हिंदी में बताऊं तो ये बोल रहे हैं कोका क्रैकर्स करके एक कंपनी है, ठीक है, जिसने मतलब जिनका काम क्या है, ऑब्वियसली आपको नाम से समझ में आ रहा होगा, क्रैकर्स बनाते हैं ये, फटाखे पटाखे फटाखे क्या बोलते हैं, पटाखे जो दिवाली पे अपन वो जलाते हैं, राइट, आवाज़ें निकालते हैं अजीब अजीब सी, वो बनाते हैं ये। और इन्होंने दिवाली की ईव पे चलते ईव के चलते हुए बहुत सारे नए प्रोडक्ट्स लॉन्च किए हैं। इनने काफ़ी सारे कस्टमर्स को अट्रैक्ट किया, ऑब्वियसली मतलब दिवाली पे तो ज़ोरों शोरों से लोग खरीदते ही हैं। To meet the increased demand, the company employed children from nearby villages. इतनी डिमांड आ गई थी इनके पास प्रोडक्ट्स की कि इनको मतलब आसपास के जो विलेजेस के लोग थे ना, जो बच्चे थे स्पेशली, उनको हायर करना पड़ा और उनसे काम कराया। मतलब नॉर्मल लेबर्स तो ये काम करा ही रहे थे, एट द सेम टाइम जो आसपास के लोकेलिटी के जो बच्चे थे छोटे छोटे, उनसे भी इन्होंने काम कराना शुरू कर दिया। कितनी गलत बात है, सोच के देखिए। And in the urgency of work they ignore to specify safety warnings. और इनको इतना अर्जेंट था कि भैया डिमांड आ रही है, फट से सप्लाई करो, फट से सप्लाई करो, फट से सप्लाई करो, हमारे पास टाइम नहीं है कुछ भी करने का। तो इन्होंने सेफ्टी मेजर्स को ही इग्नोर कर दिया। जो वो वार्निंग्स लिखी होती है ना, जैसे टोबैको प्रोडक्ट्स पे लिखी होती है कि इससे कैंसर होता है, इन्हें कंज्यूम मत करिए, वैसे ही जो सेफ्टी वार्निंग्स क्रैकर्स के ऊपर लिखी होती है कि इसे तीन साल के बच्चे से दूर रखिए, बच्चों को मुंह में मत डालने दीजिए, इसको आग वाले एरिया से दूर रखिए, ऐसे करिए वैसे करिए, वो सारी वार्निंग्स ही नहीं लिखी हुई थी इनके प्रोडक्ट्स पे। तो यहाँ पे आपको ये बताना है कि कंज्यूमर का कौन से वाला राइट इन्होंने इग्नोर किया है।
Right to be assured, right to be heard, right to be informed, right to seek redressal. बताइए, जो लेबल पे इंफॉर्मेशन लिखी होती है, जो स्टेट्यूटरी वार्निंग्स वगैरह लिखी होती है, ये हमारा कौन सा राइट बनता है? उस वार्निंग से हमें क्या पता चलता है? हमें कुछ पता चलता है ना, हमें क्या मिलता है? हमें उससे इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो अब ये क्योंकि इन्होंने मिस कर दी तो हमें इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाई, तो हमारा राइट टू बी इन्फॉर्म्ड क्या हो रहा है? वायलेट हो रहा है, इग्नोर हो रहा है। So answer will be C. First का आंसर क्या होगा? सी होगा। राइट टू बी इन्फॉर्म्ड नहीं आ, मिल रहा है लोगों, मतलब नहीं उनका पूरा हो रहा है, उसे इग्नोर किया जा रहा है। चलिए let's move to second question. It says Raman bought a room heater of a reputed brand of 1500 rupees, but it caused an electric shock while it was being used. Raman wants to exercise his right. Identify the right under which he can be protected. Right to seek redressal, right to be assured, right to be informed, right to consumer education. तो भैया रमन नाम का कोई इंसान है जिसने नया नया ताज़ा ताज़ा रूम हीटर खरीदा है, ठीक है, एक ब्रांडेड मतलब एक अच्छे रेप्यूटेड ब्रांड से पंद्रह सौ रुपये में, बड़ा सस्ता खरीद लिया यार। और इससे उसको लगा शॉक, इलेक्ट्रिक शॉक लगा है जब इसने उसको इस्तेमाल किया, मतलब जैसे ही पकड़ा पकड़ा गया ये, ठीक है। तो रमन अपने राइट को एक्सरसाइज करना चाहता है, तो आप बताइए ये प्रोटेक्शन के लिए इसको कौन सा वाला राइट मिला हुआ है? किसी के साथ अगर कुछ भी ऐसा होता है, मतलब वो प्रोडक्ट खरीद के आते हैं और वो प्रोडक्ट उस वे में काम नहीं करता जिस वे में बताया जाता है, या कुछ उल्टा ही काम करने लग जाता है, तो उस टाइम पे कौन से वाला राइट एप्लीकेबल हो जाता है, that you have to tell. Right to seek redressal, right to be assured, right to be informed, right to consumer education. बताइए, बहुत सिंपल है। यहाँ पे रमन क्या चाह रहा है? रमन चाह रहा है कि उसे रेमेडी मिले, तो right to seek redressal will be the correct answer. Raman यहाँ पे क्योंकि उसको जो प्रोडक्ट खरीद के आया वो वो सही से वर्क नहीं करा, तो उसके चलते हुए वो रेमेडी चाह रहा है। So A will be the correct answer. चलिए let's move to question number three. ये बोलते हैं Arushi purchased a pack of biscuits. When she felt the biscuits were stale, she carefully read the label on the pack of the biscuits which mentioned, if you are not satisfied with the product quality, write to our customer care cell at Bell Foods Private Limited, B321, Jalandhar, Punjab. The biscuit company has set up its own customer service या consumer service and grievance cell to promote and protect the following right: right to be, right to safety, right to be heard, uh, right to be informed, right to consumer education. So भैया एक लड़की है जिसका नाम है आरुषि, उसने एक बिस्किट्स का पैकेट खरीदा है। जब वो बिस्किट खा रही थी तो उसे समझ में आया तो बहुत बासी बिस्किट है। वो हो जाते हैं ना कभी कभी बिस्किट थोड़े पिलपिले से हो जाते हैं, कुछ ऐसे मुंह में डालते तो एकदम से मेल्ट हो जाते हैं, जबकि बिस्किट्स नॉर्मली क्रंची रहते हैं, राइट। तो वैसे नहीं थे, इसको लगा कि बहुत बासी बिस्किट्स है, तो इसने ना पैक पे इन्फॉर्मेशन पढ़ी जिस पे लिखा हुआ था कि अगर आप क्वालिटी के साथ सेटिस्फाइड नहीं है ना, आप हमें इस नंबर पर या इस एड्रेस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
The biscuit company has set its own consumer service and grievance cell. जो बिस्किट कंपनी है उसने खुद की एक ग्रीवियंस सेल खोली हुई है। ग्रीवियंस सेल मतलब जो कंप्लेंट्स एंटरटेन करती है। तो यहाँ पे आपको बताना है कौन से वाला राइट एप्लीकेबल हो रहा है। Right of safety, right to be heard, right to be informed, right to consumer education. Reduction नहीं है, ये एजुकेशन है। हाँ जी, यहाँ पे आरुषि, आरुषि अपनी बात बोलेगी ना सामने वाले इंसान को, तो राइट टू बी हर्ड जो एप्ली मतलब राइट है वो यहाँ पे एप्लीकेबल हो रहा है। ये जो कॉन्टैक्ट उसने ढूंढा है, ये जो एड्रेस उसने ढूंढा है, इस पे वो क्या करेगी, अपनी बात रखेगी ना, तो इसको बात बोलने का मौका मिल रहा है और ये भी तो हमारा एक राइट ही होता है, right to be heard. So B will be the correct answer of question number 3। I hope आपने ये सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे से, अ, पढ़ के, अ, मार्क किए हैं और सारे क्वेश्चन अभी तक जितने भी मैंने करवाए हैं ठीक किए हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 है, dash means right to know the MRP, expiry date, weightage and quantity of the product. Right to be heard, right to be informed, right to consumer education, right to be assured. बताइए, तो बहुत सिंपल है क्योंकि इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन हम पहले ही कर चुके हैं। ये बोल रहे हैं कि भैया एमआरपी जानना, एक्सपायरी डेट जानना, वेटेज जानना, क्वांटिटी जानना किसी भी प्रोडक्ट की, ये आपके कौन से राइट का पार्ट होती है। Right to be heard, right to be informed, right to consumer education, right to be assured. बताइए, पता है हमें राइट टू बी इन्फॉर्म्ड, क्योंकि ये सारी लेबल पे जो इन्फॉर्मेशन होती है वो हमें इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है, हमें प्रोडक्ट के बारे में जानने में मदद करती है। तो right to be informed will be the correct answer. Question 4 का आंसर क्या है, बी है। चलिए let's move to next question. Question number 5 ये है थोड़ा सा बड़ा सा केस स्टडी, चलिए पढ़ते हैं इसको बहुत आराम से। It says a consumer court in Pune slapped 55,000 fine on a reputed online food delivery company along with a hotel for delivering non-vegetarian food to a lawyer who had ordered paneer butter masala but was delivered butter chicken instead. Oh wow. <laughs> When he reportedly registered the complaint, the hotel pro- promised to replace it and send another parcel of the food with the correct dish. खा लिया होगा तब तक तो उसका तो धर्म भ्रष्ट हो गया होगा। However, Deshmukh allegedly received butter chicken instead of paneer butter masala the second time as well. वाह, दो दो बार बटर चिकन, मतलब जबकि पनीर वाला सस्ता आता है और बटर चिकन महँगा आता है, और दो बार इसको मिल गया ऐसा। Deshmukh sent notices to both the restaurant and online food delivery company for hurting religious sentiments. भैया इनके रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट हो गए और इस बारे में मैं कुछ नहीं बोलूँगी क्योंकि इस पर बहुत जल्दी बवाल उठते हैं। Identify the right of consumer being violated in the given case. यहाँ पे कंज्यूमर का कौन से वाला राइट वायलेट हो रहा है? Right to be heard, right to seek redressal, right to be assured, right to safety.
तो भैया एक बंदा है जो कि, क्या नाम है उसका, आ, नाम कहाँ गया, देशमुख, देशमुख तो सरनेम होगा ना उसका, चलिए जो भी है। इसके उ-, मतलब इसने एक बार एक होटल से पनीर ऑर्डर किया, लेकिन इसको चिकन डिश मिल गई। फिर इसने कॉल करके होटल वालों को बोला, तो उन्होंने बोला कि हम रिप्लेस कर देते हैं, और उन्होंने दोबारा से चिकन भेज दिया इसके पास। तो इसको बुरा लग गया कि भैया तो ये रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट कर रहे हैं, मेरे घर में तो चिकन कोई खाता ही नहीं है, मेरे घर में भी नहीं खाता है, ठीक है। तो ऐसे में अगर हमारे घर में चिकन आ जाए तो कितना बुरा होगा ना, मतलब सबके लिए इतना ज़्यादा वो हो जाएगा। तो ऐसे में इसको भी लगा कि यार ये तो इन्होंने मेरे रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट कर दिया, तो गलत बात हो गई है, अब तो मैं इनसे फ़ाइन कलेक्ट करूँगा। तो कंज्यूमर कोर्ट ने उस पर्टिकुलर, अ, रेस्टोरेंट पे 55,000 का फ़ाइन अप्लाई किया for delivering non vegetarian food instead of vegetarian food. तो यहाँ पे राइट ऑफ कंज्यूमर कौन सा है जो वायलेट हुआ है? Right to be heard, right to seek redressal, right to, uh, be assured, right to safety. बताइए। Right to be assured will be the correct answer of this question. Fifth का आंसर है C, right to be assured. ठीक है, चलिए let's move to next question, question number 6। ये क्या बोलता है? सिक्स्थ क्वेश्चन में ये बोलते हैं, sellers often adopt unfair trade practices to increase the sales of their products. Give few examples of such practices adopted by seller. Misleading advertisements, fake price stickers on products, supply of cheap quality product, all of the above. ये ना, ये देख के ना मुझे कुछ याद आ गया। पता है क्या, मतलब हम ना कंज्यूमर्स कितने मर्जी एजुकेटेड क्यों ना हो जाएं, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत बेवकूफ़ियाँ हम सब करते हैं। मैं आपको बताऊँ, अभी मैं एक ट्रिप पे गई थी, ठीक है, और हम लोगों को मतलब चलते चलते लाइक हमें, अ, कहीं से कहीं तक पहुंचना था, तो 3-4 घंटे का ड्यूरेशन था। तो रास्ते में हम लोगों को भूख लगी, तो हमने ड्राइवर भैया को बोला कि कहीं पे अगर आपको दिखता है थोड़ा सा मतलब रोकने लायक कुछ तो आप प्लीज़ रोकिएगा, हमें कुछ ख़रीदना है। उन्होंने एक जगह जाके अपनी गाड़ी रोकी एंड he said madam यहाँ से ले आओ, यहाँ पे मिल जाएगा। हम अंदर गए, हमने थोड़े बहुत वेफर्स लिए। अब वेफर्स यूजुअली जो बड़ा वाला पैक आता है ना वो 20 का आता है, ठीक है। हमने 3 वेफर्स का पैकेट लिए और एक हाइड एंड सीक का बिस्किट लिया। उस इंसान ने हमसे 140 रुपीज़ चार्ज किए। वहाँ पे हम में से किसी ने भी बॉदर ही नहीं किया कि हमें कैलकुलेट करके देखना चाहिए या फिर हमें देखना चाहिए कि क्या मतलब क्या प्राइजेस हैं वेफर्स की या क्या। हमने फट से निकाल के पैसे दे दिए, हम गाड़ी में आके बैठ गए, हमने 1-2 वेफर्स के पैकेट खा भी लिए। और उसके बाद when that packet was in my hands, मतलब ख़त्म ही होने वाला था, मैंने प्राइस टैग देखा एमआरपी, उसके ऊपर ना ब्लैक कलर का मार्कर चला हुआ था। जैसे ही मैंने उसको रिमूव किया उसके ऊपर लिखा हुआ था 20 रुपीज़।
जबकि उस इंसान ने हमें सारे वेफर्स के पैकेट थर्टी थर्टी रुपीज़ ईच पे दिए थे, ये बोल के कि मैम तीस रुपए का, और हम भी आराम से लेके आ गए बिना सोचे समझे कि नहीं शायद वेफर्स के पैकेट बीस रुपए के आते होंगे। मुझे तो एक्चुअली लगा था बड़ा पैकेट है तो शायद रेट बढ़ गए होंगे, क्योंकि आए दिन तो इन सब चीज़ों के रेट बढ़ जाते हैं। पर वो मतलब दस दस रुपए उसने हर एक पैकेट पे हमसे ज़बरदस्ती का एक्स्ट्रा लिया। एमआरपी का मतलब क्या होता है? मैक्सिमम रिटेल प्राइस के इसके बियॉन्ड तो आप चार्ज ही नहीं कर सकते, और उसने एमआरपी हाइड कर दी थी। और यहाँ पे मैं गलती उस इंसान की नहीं बोलूँगी, यहाँ पे गलती मैं बोलूँगी हम लोगों की कि हमने ध्यान नहीं दिया और हम सारे गए भी, मतलब हम चारों के चारों फ्रेंड्स सी एस है, कंपनी सेक्रेटरी, और देखो कैसी बेवकूफ़ी करी है। एंड लिटरली सब करते हैं आज की डेट में ये, हम लोग कभी ध्यान ही नहीं देते इन सब चीज़ों पे कि यार थोड़ा सा देख ले, थोड़ा सा वो कर ले, थोड़ा सा कैलकुलेट करके देख ले। जब हमें छोटे छोटे अमाउंट्स दिखते हैं हमें लगता है पे करो ना, आगे बढ़ते हैं, लेट हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो ये सारी गलतियां हम करते हैं तभी हम ठगे जाते हैं। तो सबसे बड़ी गलती तो कंज्यूमर की होती है मैक्सिमम केसेस में। यहाँ ये बोल रहे हैं कि sellers usually unfair trade practices adopt करते हैं जिसकी वजह ताकि उनकी सेल्स वगैरह इंक्रीज हो जाए या फिर ज़्यादा पैसा वो कमा पाए। कुछ एग्जाम्पल्स बताइए, उसमें चार एग्जाम्पल मतलब तीन एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं और चौथा लिखा हुआ है ऑल ऑफ द अबव। तो व्हाट डू यू थिंक क्या होगा correct answer? Misleading advertisements, fake price stickers on products, supply of cheap quality product, ये तो मैंने आपको बता दिया, ये होता ही है, हमारे साथ ही हुआ है और माइट भी आपके साथ भी कभी ना कभी हुआ ही होगा। पर बहुत बुरा लगा मुझे, मुझे ऐसा लगा चलो वो दस दस रुपए की बात थी, लेकिन बात थी कि हम ठगे गए वहाँ पे, वो ज़्यादा हर्टफुल हुई है ना। चलिए यहाँ आंसर क्या होगा? ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि सारे के सारे एग्जाम्पल उसी चीज़ के हैं, ठीक है। तो D will be the correct answer. Now let's move to question number seven. ये बोलता है for the following two statements choose the correct option. यहाँ पे दो स्टेटमेंट्स लिखी हुई हैं, या तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है, या तो ये दोनों स्टेटमेंट्स गलत हैं, या तो इनमें से एक स्टेटमेंट सही है, एक स्टेटमेंट गलत है। जैसा भी होगा उसी के बेसिस पे you have to correct, you have to mark the correct answer. First statement बोलता है Anshika wants to buy a packet of juice. As an aware customer, she can be sure about the quality of the juice she plans to buy by looking for FPO marks on the product of juice. Statement 2 बोलता है Consumer Protection Act provides required information related to the rights and remedies available to consumers. First में क्या बोला कि अंशिका पैकेट खरीदना चाहती है जूस का और उसे पता है बीइंग एन अवेयर कस्टमर कि अगर वो क्वालिटी चेक करना चाहती है जूस की तो उसको एफपीओ मार्क देखना पड़ेगा पैकेट पे, और अगर मार्क है तो मतलब जूस क्या है, अच्छी क्वालिटी का है। स्टेटमेंट टू बोलती है consumer protection act provides required information related to the rights and remedies available to consumers. Consumer protection act में बहुत सारे राइट्स और रेमेडीज लिखे हुए हैं जो कि कंज्यूमर को दिए जाते हैं। अब आप बताइए कि क्या ये दोनों ही स्टेटमेंट सही है, क्या ये दोनों ही स्टेटमेंट गलत है, क्या इनमें से एक स्टेटमेंट सही है, क्या इनमें से एक स्टेटमेंट गलत है। पढ़ के देखिए थोड़ा सा, क्या लग रहा है आपको?
आंसर है both the statements are correct, क्योंकि हाँ consumer protection एक्ट में ऐसे बहुत सारे राइट्स और रेमेडीज दिए हुए हैं। इवन इस चैप्टर में हमने जितने भी राइट्स एंड रेमेडीज पढ़े हैं वो सारे के सारे consumer protection एक्ट के ही हैं। एंड दूसरा, अंशिका पैकेट खरीदना चाहती है, उस पर एफ पी ओ मार्क देखेगी तो F P O mark quality की तो अश्योरेंस देता है, तो यस उसको क्वालिटी भी पता चल जाएगी। दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, C will be the correct answer. चलिए let's move to next question. Question number 8 ये बोलता है mister Mahesh who lives in London Uh, bought a motorbike worth rupees 56 lakh from Delhi and gifted it to his friend Mr. Ramesh. Uh, okay, Mahesh है वो, ये रमेश है. Okay, who li- who also lives in Delhi. Later on, Mr. Ramesh observed certain deficiencies in the bike and requested the seller to either remove the defects or to replace the bike with the new one. However, the manufacturer denied. Comment who among the following can file a complaint against the seller? Mr. Mahesh, Mr. Ramesh, Mr. Ramesh through a consumer association, all of the above. तो हुआ क्या है कि कोई दो बहुत अच्छे मित्र हैं, बहुत ज़्यादा ही अच्छे मित्र लग रहे हैं, वरना कौन सा मित्र 56 लाख रुपीस का गिफ्ट आपको देता है। मेरे दोस्त तो 1 लाख का गिफ्ट ना दे, 1 लाख तो बहुत बड़ी अमाउंट बोल दी मैं, 1000 का गिफ्ट देने में वो रोने लग जाते हैं। बट ये महेश ने अपने दोस्त को ब-, मोटरसाइकिल ऑर्डर करी है 56 लाख रुपीस की। आ, मिस्टर रमेश रहते हैं दिल्ली में और उन्होंने देखा कि बाइक, मतलब जो बाइक उनके पास आई है उसमें कुछ कुछ डेफिशिएंसीज हैं और उन्होंने रिक्वेस्ट किया है सेलर को कि डेफिशिएंसीज को तो या रिमूव कर दो या फिर मुझे नई बाइक दे दो। तो उन्होंने मना कर दिया सामने वाली पार्टी ने, उसने बोला नहीं हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे। अब आपको ये बताना है कि अगर ये कंज्यूमर फोरम में अगर कंप्लेंट रेज करने के लिए जाते हैं तो कौन जाएगा, रमेश जाएगा, महेश जाएगा, या Ramesh through a consumer association, या फिर कोई भी जा सकता है। हमने पढ़ा था ना consumer protection एक्ट में कि कौन-कौन इंसान कंप्लेंट फाइल कर सकता है, एक लिस्ट थी पूरी, मैंने पढ़ाई थी आप लोगों को। ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, वहाँ से पिक किया हुआ। इस तरह का एग्जाम्पल, मतलब इस तरह का केस स्टडी देखिए, वो आपसे इस, इस नेचर का क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो ऐसे अगर आपको क्वेश्चंस और दिखे तो उन्हें अटेम्प्ट करके ज़रूर जाइएगा, थोड़ी आपकी कॉन्सेप्ट और बढ़िया हो जाएगी। सी यहाँ पे आंसर होगा ऑल ऑफ the above, इनमें से कोई भी, क्योंकि एक ने ऑर्डर किया है, दूसरा यूज करने वाला है और तीसरा कंज्यूमर एसोसिएशन तो पट, मतलब आ, आ ही जाते हैं कहीं ना कहीं से, तो वो तो ऑब्वियसली कर सकती हैं फाइल। तो all of the above will be the correct answer. चलिए let's move to ninth question. ये बोलता है Raghu purchased a truck worth rupees 35 lakh rupees. Or the truck had some inbuilt problems and after some days stopped starting. Since it was in guarantee period, it, ha- it was shown to the company. The company, the people in the company refused to attend his complaints. It was heartbreaking for him, so he decided to file a complaint in the state commission. The state commission, on hearing the pleas from both the parties, gave decision in favor of the truck company. It was shockingly bad news for Raghu. Uh, at what level of authority should Raghu file a complaint now? Supreme Court, State Commission, District Commission, National Commission. Okay, तो ये बोल रहे हैं कि रघु ने एक ट्रक परचेज किया था 35 लाख रुपए का। The truck had some inbuilt problems. Truck के अंदर कोई इनबिल्ट प्रॉब्लम थी, मतलब बनाते वक्त ही कुछ ना कुछ दिक्कतें आई थी।
Since it was in guarantee period, क्योंकि वो गारंटी पीरियड था तो उसने कंपनी वालों को दिखाया। The people in the company refuse to attend his complaints. Company वाले बोले कि भैया एक बार बिका हुआ सामान हम वापस भी नहीं लेते और उसकी कंप्लेंट्स भी हम एंटरटेन नहीं करते। तो ये बहुत ही हार्ट ब्रेकिंग था। आ, तो उसने को मतलब वो किया, मतलब उसने यार पैंतीस लाख रुपए लगाए थे एक ट्रक के ऊपर, तो उसको बुरा तो लगेगा ना कि भाई कंपनी वाले तो एंटरटेन ही नहीं कर रहे और ये तो ख़राब ट्रक दे दिया इन्होंने। तो उसको बहुत बुरा लगा और उसने सोचा कि मैं कंप्लेंट फाइल करता हूँ स्टेट कमीशन ने। The State Commission on hearing the pleas from both the parties gave decision in the favor of truck company. State Commission और बेहतरीन निकला, उसने कंपनी के फेवर में फैसला दे दिया। मतलब ये इंसान गया कहाँ पे? स्टेट कमीशन के पास। स्टेट कमीशन वालों ने कंपनी के फेवर में फैसला दे दिया। अब भाई ये तो बहुत उसको बुरा लगा, इसने बोला यार अब मैं तो अपील फाइल करूंगा। तो अब ये स्टेट कमीशन के अगेंस्ट अपील कहाँ फाइल करेगा, कौन से वाले उसमें? सुप्रीम कोर्ट जाएगा या दोबारा से स्टेट कमीशन जाएगा या डिस्ट्रिक्ट कमीशन जाएगा, नेशनल कमीशन जाएगा? आपको हायरार्की याद है, पहले आप डिस्ट्रिक्ट कमीशन जाते हैं, फिर आप स्टेट कमीशन जाते हैं, फिर आप नेशनल कमीशन जाते हैं और उसके बाद आप सुप्रीम कोर्ट जाते हैं। तो यहाँ तो ये जा नहीं सकता क्योंकि ऑलरेडी ये यहाँ पे खड़ा हुआ है। जब यहाँ से फैसला आ चुका है तो दोबारा इनके पास जाने का कोई सेंस नहीं बनता। तो ये कहाँ जाएगा नेक्स्ट? ये जाएगा नेशनल कमीशन के पास, और नेशनल कमीशन से भी अगर ये खुश नहीं हो पाता तो ये जाएगा सुप्रीम कोर्ट के पास, ठीक है। बट कुछ ही केसेस ऐसे होते हैं जो सुप्रीम कोर्ट जा पाते हैं। सो आंसर क्या होगा यहाँ पे? डी। नाइन्थ का आंसर क्या है? डी। चलिए टेंथ क्वेश्चन है, which of the following major activities is or are performed by Bureau of Indian Standards. Indian Standards का जो ब्यूरो है उसके द्वारा कौन कौन सी एक्टिविटीज परफॉर्म की जाती हैं? Formulation of quality standards for goods, certification of goods through BIS, certification scheme, handling complaints against about quality of goods carrying ISI mark, all of the above. बताइए बताइए कौन कौन सी activities Bureau of Indian Standards के द्वारा परफॉर्म की जाती है? एंड I guess इसका आंसर तो आपको पता ही होगा, ऑल ऑफ the above, ये सारे काम उनके द्वारा किए जाते हैं। बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, आपसे आपकी बुक से पिक किया गया। चलिए let's move to next question. यहाँ से शुरू हो रहे हैं हमारे असर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देती हूँ असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन किस तरह से सॉल्व किए जाते हैं। देखिए असर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस में ऐसा होता है कि दो सेंटेंसेस दिए होते हैं, एक लिखा होता है असर्शन में, दूसरा लिखा होता है रीजन में। आपको ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो ये देखना पड़ता है कि जो दोनों सेंटेंसेस लिखे हुए हैं क्या वो सही हैं या गलत हैं। हो सकता है इनमें से एक गलत हो जाए, हो सकता है कि इनमें से एक सही हो जाए, हो सकता है कुछ भी मतलब दोनों सही हो जाएं, ठीक है। दोनों गलत यूजुअली नहीं होते, अनलेस एंड अनटिल यहाँ पे चार की जगह पांच ऑप्शन आ जाए तो फिर दोनों की गलत होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है, अदरवाइज नहीं होते, यूजुअली एक सही रहता है इनमें।
सेकेंड चीज़ जो आपको देखनी रहती है यहाँ पे, वो ये देखनी रहती है कि रीज़न में जो चीज़ लिखी हुई है और असर्शन में जो चीज़ लिखी हुई है क्या वो आपस में लिंक्ड है, एक जैसी बातें कर रही हैं, और रीज़न में लिखी हुई चीज़ क्या असर्शन वाली चीज़ को अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रही है। इफ़ येस तो आपका आंसर इन दोनों में से बनेगा। अगर इनमें से कोई भी सेंटेंस गलत है तो आपका आंसर इन दोनों में से बनेगा। सिंपल सा लॉजिक है। तो सबसे पहले देख लो कोई गलत है तो यहाँ पे आ जाओ डायरेक्टली, इनमें से मार्क करो अपना सही आंसर। और अगर तुम्हें लग रहा है दोनों ही सही हैं तो इन दोनों में से मार्क करोगे। अब इन दोनों में से मार्क कैसे किया जाएगा, ये दोनों सेंटेंसेस क्या बोल रहे हैं, ऊपर वाला सेंटेंस बोल रहा है कि ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं असर्शन और रीज़न वाली, और रीज़न में जो लिखा हुआ है वो क्लियरली असर्शन को अच्छे से डिफाइन करता है। वेर एज सेकेंड वाले सेंटेंस में ये लिखा हुआ है कि ये दोनों चीज़ें सही हैं लेकिन आपस में लिंक्ड नहीं है और एक्सप्लेनेशन नहीं है एक दूसरे का। ठीक है, तो जैसे भी आपको अपनी कंक्लूजन लगे उसके बेसिस पे यू कैन रिप्लाई। अब यहाँ जो असर्शन में चीज़ लिखी हुई है वो क्या बोलती है, वो बोलती है appeals against the state commission can also be filed before the National Commission of Consumer Protection. देखिए, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए इस वर्ड अपील का मतलब। अपील का मतलब होता है जब हम किसी कोर्ट में जाते हैं, किसी भी बॉडी के पास जाते हैं, जुडिशरी बॉडी के पास, और हम उनके फैसले से खुश नहीं हो पाते हैं, सेटिस्फाइड नहीं हो पाते हैं, तो हम उनके फैसले के अगेंस्ट एक अपर बॉडी में अपनी अपील फाइल करते हैं। तो जब भी आप किसी लोअर बॉडी के फैसले से खुश नहीं होते और आप उनके अगेंस्ट, उनके फैसले के अगेंस्ट एक अपर बॉडी के पास जाना चाहते हैं, तो आप लेके जाते हैं अपील। तो यहाँ ये बोल रहे हैं कि स्टेट कमीशन की जो अपील होती है वो नेशनल कमीशन में जाती है। क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है या गलत है? सेकंड बोल रहे हैं consumer protection institution is of three tier structure. जो consumer protection इंस्टीट्यूशन होता है वो थ्री टायर स्ट्रक्चर के फॉर्मेट में होता है। क्या ये स्टेटमेंट सही है कि गलत है? सोच के देखो। सबसे पहले तो तुम्हें यही सोचना है दोनों स्टेटमेंट सही हैं या गलत हैं, ट्रू और फॉल्स। और अगर सही है क्या आपस में लिंक्ड है, गलत है तो क्या आपस में लिंक्ड नहीं है, क्या है? आंसर है both assertion and reason are true. Yes, ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। स्टेट कमीशन के बाद हम जाते हैं नेशनल कमीशन के पास, और consumer protection में district commission, state commission and national commission, three tier structure बना हुआ है। तो दोनों स्टेटमेंट्स तो करेक्ट हैं, लेकिन जब हम बात करते हैं एक्सप्लेनेशन की तो यस, ये वाली चीज़ ऊपर वाले से रिलेटेड भी नहीं है और एक्सप्लेन भी नहीं करती है उसको। सो आंसर क्या होगा हमारा? बी होगा। ठीक है, चलिए let's move to next question, question number 12। कोई भी क्वेश्चन में किसी भी तरह का अगर आपको डाउट लगे तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम पे जो ग्रुप है हमारा उस पर भी आप पूछ सकते हैं। चलिए असर्शन में ये बोलते हैं consumer protection act provides required information related to the rights and remedies available to consumer. जो consumer protection एक्ट है वो रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है राइट्स और रेमेडीज के बारे में जो कि कंज्यूमर के लिए अवेलेबल होती है। जबकि रीजन में लिखा हुआ है consumer is treated as the king of the market. Consumer तो मार्केट का किंग है, राजा है।
तो दोनों ही स्टेटमेंट पहले ये देखिए क्या करेक्ट है या इनकरेक्ट है, और उसके बाद क्या आपस में लिंक्ड है। आंसर यहाँ पे आएगा कि यस, दोनों ही स्टेटमेंट्स आपस में लिंक्ड हैं एंड करेक्ट भी हैं। Yes, consumer is indeed the king of the market, जिसको कई बार पागल भी बना दिया जाता है इसी मार्केट प्लेयर्स के द्वारा, but still he is considered to be the king of the market और उसकी प्रोटेक्शन और रेमेडी के लिए बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं in the consumer protection act. ठीक है, तो A will be the correct answer of question number 12। चलो let's move to question number 13। ये क्या बोलता है? असर्शन में लिखा हुआ है a complaint can be filed against seller, manufacturer और dealer of the goods whose goods are defective. Reason में लिखा हुआ है all complaints pertaining to those goods or services whose value is more than rupees 10 crore can be filed before state commission. ध्यान दीजिएगा, ये फिगर मैंने आपको हमेशा बोला है कि पेपर से पहले चेक करके जाना, जो लेटेस्ट आपकी एनसीईआरटी होगी ऑनलाइन आप चेक कर सकते हैं, उसमें कौन से फिगर्स मेंशन हैं, या फिर आप इनके साइट से भी देख सकते हो कौन सी वाली फिगर मेंशन है और उसके बेसिस पे you will have to attempt such questions. यहाँ पहले सेंटेंस में लिखा हुआ है कि आप सेलर, मैन्युफैक्चरर या डीलर किसी के भी अगेंस्ट कंप्लेंट कर सकते हैं अगर गुड्स डिफेक्टिव निकलते हैं तो। और दूसरे सेंटेंस में ये बोलते हैं 10 करोड़ से ज़्यादा की गुड्स और सर्विसेज होती है तो आप कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं स्टेट कमीशन में। तो पहले तो मुझे यही बता दो कि दोनों सेंटेंसेस क्या करेक्ट हैं, इनमें से कोई सेंटेंस इनकरेक्ट है, क्या है? Again a very simple question, factual question है। असर्शन में लिखी हुई चीज़ ट्रू है, वेयर एज रीजन में लिखी हुई चीज़ फॉल्स है क्योंकि फिगर्स मैच नहीं कर रहे हैं। So yes, A is true but R is false. So हमारा ऑप्शन क्या होगा? सी होगा। ए असर्शन ट्रू है, रीजन क्या है? फॉल्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, ये बोलते हैं असर्शन में state commission is headed by a president who have been a जज ऑफ हाई कोर्ट। और रीजन में लिखे हैं consumer protection commission is a quasi judicial body. अब अगर आपको नहीं पता है क्वाजी जुडिशियल बॉडी क्या होती है तो let me tell you people this. देखिए, क्वाजी का मतलब होता है पार्शियल, मतलब आधी अधूरी, पूरी नहीं। तो क्वाजी जुडिशियल बॉडी का मतलब हुआ एक ऐसी जुडिशियल बॉडी जो कि अधूरी जुडिशियल बॉडी है, क्योंकि इसमें एग्जीक्यूटिव वाले लोग भी बैठते हैं। जैसे आपने कभी-कभी वर्ड सुना होगा tribunal, national company law tribunal, NCLT, जो आगे कंपनी लॉ में अगर आप सीएस करते हैं तो पढ़ेंगे। तो ये क्या होता है, ये बेसिकली वो जुडिशियल बॉडी होता है जिसमें जजेस भी बैठते हैं and at the same time executive वाले लोग भी बैठते हैं। तो मतलब ये कॉम्बिनेशन है, ये प्योर जजेस वाला सिस्टम नहीं है, तो ये प्योर जुडिशियल बॉडी नहीं है। तो पार्शियल जुडिशियल बॉडी जो होती है उसको हम बोलते हैं क्वाजी जुडिशियल बॉडी। तो consumer protection कमीशन हमारा क्या है, क्वाजी जुडिशियल बॉडी है, पूरा नहीं है, partially it is a judicial body. और स्टेट कमीशन को प्रेसिडेंट हेड करता है, who is a जज ऑफ हाई कोर्ट। हाई कोर्ट का जज सुप्रीम, सॉरी स्टेट कमीशन का प्रेसिडेंट बन सकता है।
बताइए क्या दोनों सेंटेंसेस सही हैं? यस, yes, दोनों सेंटेंसेस सही हैं, लेकिन दोनों ही सेंटेंसेस का आपस में लिंकेज नहीं है। So A and R both are true, but R is not the correct explanation of A will be the correct answer of this question 14. 14 का आंसर क्या होगा? B होगा। अंडरस्टूड? चलो let's move to next question. Assertion में बोलते हैं competition act 2002 provides protection to consumers in case of practices adopted by business firms that hamper competition in the market. Reason में बोलते हैं competition act aims to check adulteration of food articles and ensure their purity. Competition act 2002 में जो आया था वो प्रोवाइड करता है प्रोटेक्शन कंज्यूमर्स को in case of practices adopted by business firms that hamper competition in the market. जो ऐसी प्रैक्टिसेस के अगेंस्ट है जो बिजनेस फर्म्स यूजुअली अप्लाई करती हैं जब वो मार्केट में कंपटीशन को हैम्पर करना चाह रही होती हैं कि मिलके उन्होंने रेट फिक्स कर लिया, बोले इससे नीचे नहीं आएंगे, इससे ऊपर नहीं जाएंगे, ब्ला ब्ला स्टफ। तो ये हेल्दी कंपटीशन को ख़राब करती हैं सारी चीज़ें। तो कंपटीशन एक्ट उसी चीज़ के लिए आया था ताकि वो कंज्यूमर्स को ऐसी ऐसी बेकार प्रैक्टिसेस से थोड़ा सा दूर रख सके। रीज़न में ये बोलते हैं कंपटीशन एक्ट एम करता है कि भैया फूड आर्टिकल्स या फिर जितने भी खाने पीने की चीज़ें होती हैं उनमें मिलावट ना हो और वो हमेशा प्योर रहे। तो बताइए क्या दोनों सेंटेंसेस सही हैं या गलत हैं, और अगर सही है तो क्या एक दूसरे का एक्सप्लेनेशन है? करेक्ट आंसर है इसमें असर्शन में लिखी हुई लाइन सही है। यस, ये consumer protection एक्ट जो आया था, कंपटीशन एक्ट जो आया था वो कंपटीशन हैम्पर ना हो मार्केट में उसी चीज़ के लिए आया था, लेकिन इस चीज़ के लिए नहीं आया था। तो रीज़न में लिखी हुई बात जो है वो फॉल्स है। अडल्ट्रेशन और ये सब चीज़ें प्योरिटी वगैरह वो चेक नहीं करता है, ठीक है। So C will be the correct answer of question number 15। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है consumers have the freedom to choose products of their choice. Assertion में लिखा हुआ है कंज्यूमर्स के पास पूरी फ्रीडम है, वो जो प्रोडक्ट चूज करना चाहता है कर सकता है। रीजन में लिखा हुआ है consumers make a choice by comparing different products available at competitive prices. Consumers make a choice by comparing different products available at competitive prices. Consumer क्या करता है, चार दुकानें घूमता है, चार दुकानों में रेट पता तो करता है और उनमें से जो बेस्ट उसको मतलब प्रोडक्ट मिल रहा होता है सबसे सस्ते दाम में उसे खरीद लेता है। तो कंज्यूमर के पास पूरी अथॉरिटी होती है चूज करने की प्रोडक्ट्स अपने चॉइस की। और सेकंड में लिखा हुआ है चॉइस वो कैसे वो करते हैं, चार दुकानें घूमेंगे, कॉम्पिटिटिव प्राइसेस चेक करेंगे, जो बेस्ट लगेगा कम दाम में उसको खरीद लेंगे। अब बताइए क्या दोनों सेंटेंसेस सही हैं गलत है? आप भी तो कंज्यूमर रह चुके हैं तो आपको पता ही होगा। दोनों सेंटेंसेस सही भी हैं and at the same time ये एक दूसरे से लिंक्ड भी हैं, क्योंकि आप देख ही रहे हो कंज्यूमर की चॉइस के बारे में बात हो रही है फर्स्ट उसमें भी, और कंज्यूमर की चॉइस के बारे में बात हो रही है सेकंड उसमें भी। तो yes indeed they both are linked और एक दूसरे की एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छे से कर रहा है। तो सिक्सटीन्थ का आंसर हमारा होगा ए। चलें आगे।
सेवनटीन्थ क्वेश्चन में ये बोलते हैं state commission can service consumer complaints where claim is not more than rupees one crore. State commission जो होती है वो ऐसी कंज्यूमर की कंप्लेंट्स लेती है जिनके क्लेम एक करोड़ से ज़्यादा के नहीं होते हैं। State commission is set up by state government. State commission state government द्वारा सेट की जाती हैं। बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं ये थ्री टायर वाली चीज़ में से, district court, district forum, state commission, national commission, इनसे काफ़ी सारे क्वेश्चन आ रहे हैं और मेजरली तो स्टेट कमीशन में से आ रहे हैं। पढ़ के जाना बहुत अच्छे से, यहाँ से समझ में आ रहा है कि कुछ भी क्वेश्चन फंस सकता है। आंसर है assertion A is false and reason R is true. Yes, state commission state government द्वारा फॉर्म की जाती है, बट अगेन यहाँ पे फिगर हमारी क्या जा रही है, गलत जा रही है। सो हमने आंसर मार्क किया है आंसर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। फाइनली हमारे जो असर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस थे वो यहाँ पे कंप्लीट होते हैं और यहाँ से शुरू हो रहे हैं हमारे केस बेस्ड क्वेश्चंस। यहाँ पे अब केस स्टडी दी होगी जिसकी हिंदी में आपको पहले बताऊंगी और उसके बाद हम इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। Okay, it says voice is an important consumer organisation. इसके बारे में आपने पढ़ा भी हुआ है, जब हम पढ़ रहे थे इंपॉर्टेंट और कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में तो हमने तीन चार नाम पढ़े थे, केयर, वॉइस। तो वॉइस एक बहुत इंपॉर्टेंट कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन है। It organize workshops in the months of December, Delhi NCR for consumers. Okay, so basically इसने दिल्ली में दिसंबर में के महीने में कंज्यूमर्स के लिए बहुत सारी वर्कशॉप्स लगाई थी। The theme was organic food from farm to plate. बहुत सारे ऑर्गेनिक फूड जो कि फार्म से डायरेक्टली आपकी प्लेट में ट्रांसफर होंगे। To spread awareness on the importance of organic farming. Obviously ये इससे क्या करना चाह रहे थे, ऑर्गेनिक फार्मिंग की इंपॉर्टेंस के बारे में आपको बताना चाह रहे थे। And to encourage consumers to switch from conventional food that contains chemicals and pesticides to organic foods. और वो consumers को बताना चाह रहे थे कि आप जो conventional foods खा रहे हैं जिसमें बहुत सारे chemicals और pesticides होते हैं, उनको छोड़ के आपको organic food खाना चाहिए। Expert speakers from farmers community explained the harmful effects of usage of pesticides in farming and the importance of organic food. बहुत सारे फार्मर्स जो कि फार्मर कम्युनिटी के जो एक्सपर्ट्स थे वो लोग आए और उन्होंने इंपॉर्टेंस बताया, उन्होंने बताया पेस्टिसाइड के हार्मफुल इफेक्ट्स क्या होते हैं, ऑर्गेनिक फूड के इंपॉर्टेंस क्या होती है, सब एक्सप्लेन किया। People were informed that the organization regularly tests samples to detect adulteration like presence of heavy metals or pesticides. Even इन्होंने ये भी बताया कि ऑर्गेनाइजेशन कंटिन्यूसली टेस्ट सैम्पल्स करती रहती है ताकि उसको पता लगता रहे कि कितने पेस्टिसाइड्स और मेटल्स प्रोडक्ट्स के अंदर इंक्लूडेड हैं। The results of these tests were published in the monthly magazine. उन्होंने इवन इसके लिए जो भी टेस्ट रिजल्ट्स आए थे वो सारे के सारे कंज्यूमर वॉइस मंथली मैगजीन जो आती है उसमें पब्लिश किए थे। To make people aware of the quality of different products, ताकि वो लोगों को डिफरेंट प्रोडक्ट्स की क्वालिटी के बारे में एक्सप्लेन कर सके। It also provides aid and legal advice to the consumer in seeking a remedy. Even ये कंज्यूमर्स को रेमेडी सीक करने में भी एड और एडवाइस प्रोवाइड करती है, जो कि consumer protection ऑर्गेनाइजेशंस का मेन काम रहता है कि वो कंज्यूमर के बिहाफ पे कुछ कुछ करे, उनको लीगल असिस्टेंस प्रोवाइड करें एंड ब्ला ब्ला स्टफ। तो दिस इज़ द केस कि वॉइस ने वर्कशॉप रखी है ऑर्गेनिक फूड के इंपॉर्टेंस के बारे में लोगों को बताने के लिए, at the same time pesticides और केमिकल्स से बना हुआ जो फूड होता है उसके इल इफेक्ट्स के बारे में थोड़ा सा लोगों को अवेयर करने के बारे में। ना यहाँ पे जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है फर्स्ट, उसका वो पढ़ लेते हैं। It says state the function performed by consumer voice for the protection and promotion of consumer interest in below lines. आपको बताना है वो फंक्शन जो कि कंज्यूमर वॉइस ने प्रोटेक्शन और प्रमोशन के लिए कंज्यूमर की इन लाइंस में बोला था। It organise workshops in dash pesticides to organic food, imparting knowledge, testing of consumer products, creating awareness about consumer rights, none of the above. ये क्या कर रहे थे बेसिकली वर्कशॉप ऑर्गेनाइज करके? सिंपल सा आंसर है, ये लोगों को अवेयर कर रहे थे उनके कंज्यूमर राइट्स के बारे में कि तुम्हें गलत फूड नहीं खाना चाहिए, तुम्हें ऑर्गेनिक फूड पर स्विच कर लेना चाहिए क्योंकि पेस्टिसाइड से बना हुआ खाना काफ़ी तुम्हारे लिए हानिकारक हो सकता है। तो it was basically creating awareness through this particular workshop. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है state the function performed by consumer voice in the following lines. Expert speakers from consumers dash of the organic food, Uh, filing complaints, imparting knowledge, provide consumer uh, legal assistance, all of the above. बताइए। इसका आंसर भी बहुत सिंपल है, इम्पार्टिंग नॉलेज। ऑब्वियसली जो एक्सपर्ट्स आए थे फार्मर्स कम्युनिटी के, वो क्या कर रहे थे, वो नॉलेज बांट रहे थे आपके साथ, क्योंकि उनको उन सब चीज़ों के बारे में पता तो वो आपको भी अवेयर बना रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which function is performed by consumer voice in the lines? People were informed that organization dash different products. Testing of consumer products, imparting knowledge, providing consumer legal assistance, taking initiative for filing cases. अच्छा यार, एक चीज़ ध्यान देना यहाँ पे, ये जो डैश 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 लगा हुआ है ना, इसका मतलब ये नहीं है फिल इन द ब्लैंक्स करने आपको। ये आपको बताना चाह रहे हैं कि एक पूरी लाइन थी जिसका रेफरेंस हमने यहाँ पे आपको दे दिया है। ये लाइन आपने केस स्टडी में पढ़ी थी, ठीक है। मतलब ये लाइन पूरी की पूरी, मतलब यहाँ पे बहुत सारे वर्ड्स आए होंगे जो आपने केस स्टडी में पढ़ा था, तो उसका रेफरेंस देते हुए देर आस्किंग you कि चूज करो इनमें से कौन से वाला करेक्ट ऑप्शन है। ये फिल इन द ब्लैंक्स नहीं है कि यहाँ से चीज़ उठ के यहाँ पे जाएगी, वैसा नहीं सिस्टम। ध्यान रखना इन सब चीज़ों का, ये बहुत बेसिक चीज़ें होती हैं लेकिन कई बार बच्चे इन सब चीज़ों को स्किप कर जाते हैं, तो थोड़ा सा देख के करना। People were informed that the organization different products, ये वाली लाइन में कौन से वाले फंक्शन के बारे में बात की गई है? Testing of consumer products, imparting knowledge, providing consumer legal assistance, taking initiative for filing cases. Answer है टेस्टिंग ऑफ कंज्यूमर प्रोडक्ट्स, क्योंकि इसमें बहुत सारे सैम्पल्स वगैरह उन्होंने लिखा था ना, सैम्पल वगैरह टेस्ट होते हैं और उसके बाद रिपोर्ट्स वगैरह भेजी जाती है, मैगजीन में पब्लिश होते हैं, वो सब चीज़ें। It also provides dash a remedy which function is performed by consumer voice for the protection and promotion of the consumer interest in the above lines. अब उन्होंने एक और लाइन लिखी है, it also provides dash remedy, उसके थ्रू आप क्या बताना चाह रहे हैं?
D will be the correct answer. बहुत ही सिंपल थे यार, बहुत ही सिंपल थे, मतलब क्वेश्चन में ही आपको समझ में आ जाएगा आंसर क्या मार्क करना है। चार चीज़ें थी और चारों से रिलेटेड उन्होंने क्वेश्चन पूछ लिया। चलो, which of the following is not a function performed by consumer organisation for the protection and promotion of the consumer. यहाँ पे अब ध्यान देना क्योंकि ये काम का क्वेश्चन आया, ये आपसे पूछ रहा है कि इनमें से कौन से वाला फंक्शन कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन द्वारा परफॉर्म नहीं किया जाता है। Filing complaints in appropriate courts, encourage consumers to take action against unfair activities, imparting knowledge, remove the defect in goods और डेफिशिएंसी इन सर्विसेज। बताइए इनमें से कौन से वाला फंक्शन कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन द्वारा परफॉर्म नहीं किया जाता है? फाइल करना कंप्लेंट्स अप्रोप्रिएट कोर्ट्स में, एनकरेज करना consumers to take action against unfair trade practices, knowledge impart करना, remove the defect in goods और deficiency in services. Again a very simple answer, क्योंकि ऊपर के तीनों फंक्शंस कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन करती है, ये वाला नहीं करती। वो क्यों रिमूव करेगी डिफेक्ट भाई, उसकी क्या ले, मतलब लेना देना उसका, उसको कुछ लेना देना नहीं है इन सब चीज़ों से, ठीक है। तो ये वाला काम वो क्यों करेगी बताओ तुम, तुमने गुड्स खरीदे हैं सेल, सेलर से, होलसेलर से या किसी से भी, अब उसमें डिफेक्ट रिमूव करने का काम वही इंसान करेगा ना जिससे तुम गुड्स खरीद के आए हो। इनकी क्या लाइबिलिटी बनती है? एक तो ये तुम्हारी हेल्प कर रहे हैं एनजीओ एनजीओ बन के, और तुम ऊपर से इन्हीं से ही गुड्स की वो करवाओगे, बताओ, तो कोई तुक नहीं बना। तो D will be the correct answer कि ये वाला फंक्शन वो नहीं अपनाते। Which function, which, uh, right of the consumer is highlighted in the line? Uh, the results of the test are published in their monthly magazine. Right to be informed, right to choose, right to safety, right to be heard. कौन से वाला right इस लाइन में इस्तेमाल किया गया है जिसमें वो रिपोर्ट्स uh, मंथली मैगजीन में पब्लिश करते हैं, उस चीज़ के बारे में बात कर रहे थे। चार ऑप्शन लिखे हुए हैं। इससे वो आपको क्या करना चाहते हैं, अवेयर बनाना चाहते हैं ना, मतलब आपको क्या दे रहे हैं, इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं ना। तो right to be informed will be the correct answer of 23 question. ठीक है, डन है। चले अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है पियाली के बारे में। एक तो इतने वियर्ड वियर्ड नाम आते हैं यहाँ पे, चलिए पढ़ लेते हैं क्या बोलते हैं। Okay, Piyali purchased an ISI marked heater from Bharti Appliances for rupees 8000. She made cash payment but failed to get a cash memo. Failed to get a cash memo. Failed आएगा यहाँ पर, ठीक है। While making use of the heater, she observed that it was not working properly. She contacted the shopkeeper immediately and told him the problem. Shopkeeper paid no heed to her complaint. Rather, he marked that the goods in the question was not bought from his place or his shop. Piyali had no evidence of proving that the heater was purchased from his shop only. She discussed the problem with her friend Sohini, who advised her to approach consumer forum and lodge her complaint. Piyali was convinced with the idea of lodging a cra-, complaint against the shopkeeper, but due to lack of cash memo, it was difficult for her to proceed.
इन्होंने कोई ऐसी बहुत अनदेखी अनसुनी गलती नहीं करी है, ये गलती बहुत सारे लोग करते हैं। पियाली जी ने खरीदा है कहीं से हीटर, ठीक है, आईएसआई मार्क्ड हीटर खरीदा था, कहाँ से? भारतीय अप्लायंसेस से। कितने का? आठ हज़ार रुपये का। बट इनसे गलती ये हो गई कि ये कैश मेमो लेना भूल गई, इनवॉइस बिल लेना भूल गई। अब क्या हुआ, जब ये घर आई और इन्होंने हीटर स्टार्ट किया तो इनको समझ में आया हीटर ढंग से काम नहीं कर रहा है। तो इन्होंने फट से दुकानदार को फ़ोन लगाया कि भाई साहब आपने तो बेकार क्वालिटी का हीटर दे दिया, देखो हो ही नहीं रहा, चल ही नहीं रहा, ढंग से काम ही नहीं कर रहा है। शॉपकीपर और तेज़ निकला, उसने बोला मैडम हमारे यहाँ से तो आपने ये ख़रीदा नहीं है। बहुत सारे शॉपकीपर्स होते हैं, मतलब देते वक्त तो इतने प्यार से बात करेंगे, इतना अपनापन दिखाएंगे जैसे आप तो उनके सब, सब, सबसे सगे वाले हैं, और जब अगर आप कहीं उल्टी चीज़ वापस करने चले गए, मतलब बेकार चीज़ वापस करने चले गए, वो आपको एंटरटेन ही नहीं करते। वो ऐसे बिहेव करते हैं कि आप तो लाइफ में फर्स्ट टाइम हमारी शॉप पे आ रही हो, हमारा तो कुछ लेना देना ही नहीं है। तो ये शॉपकीपर भी कुछ चंट टाइप था, उसने यही किया कि सामने वाली बंदी को दिखाया कि तुमने हमारी शॉप से तो लिया नहीं है, हमारी शॉप का है नहीं। अब ये बेचारी प्रूव ही नहीं कर पा रही कि भैया आपकी शॉप से ही खरीदा था, क्यों? क्योंकि I S I sorry cash memo नहीं था इसके पास। वैसे तो ये सीसीटीवी से भी प्रूव कर सकती थी, लेकिन हर शॉप पे सीसीटीवी लगा नहीं होता। अब हुआ ये है कि इन्होंने अपनी प्रॉब्लम बताई है अपनी एक सखी को, सोहिनी को, कि भैया ऐसा ऐसा हुआ, आठ हज़ार रुपये मेरे फूक गए बिना मतलब की चीज़ पे, हीटर काम ही नहीं कर रहा है। तो सोहिनी ने बोला अरे तू जा कंज्यूमर फर्म में, आठ हज़ार के तेरे को अस्सी हज़ार मिलेंगे। और इसको भी बड़ा अच्छा लगा ये आइडिया कि हाँ यार कंज्यूमर फर्म तो जा सकते हैं मतलब पैसे बनाने के लिए। बट then उनको ये भी समझ में आया कि कंज्यूमर फर्म चले भी जाएं तो हमारे पास कैश मेमो तो है नहीं, हम प्रूव कैसे करेंगे कि हमने गुड्स खरीदे। बहुत नॉर्मल सी बात है। अब देख लेते हैं यहाँ पे क्वेश्चंस। जो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है वो है identify the right of the consumer as refer to in the above paragraph. ऊपर वाले पैराग्राफ में कौन से वाले राइट के बारे में बात हुई है कंज्यूमर के? Right to be informed, right to safety, right to be heard, right to be assured. बहुत सिंपल सा आंसर है राइट टू सेफ्टी, क्योंकि हीटर खरीद के आई है वो ढंग से काम नहीं कर रहा, कुछ भी प्रॉब्लम आ सकती है, उसे इलेक्ट्रॉनिक शॉक वगैरह कुछ भी लग सकता है, तो इसकी सेफ्टी तो स्टेक पे चली गई ना भाई, ये तो गलत बात हो गई है। तो राइट टू सेफ्टी के बारे में पूरी बातचीत हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the responsibility of consumer which should have been followed by Piyali in the above case. Piyali को वो कौन सी वाली रिस्पॉन्सिबिलिटी कंज्यूमर की अपनानी चाहिए थी? देखिए कंज्यूमर को जितने राइट्स मिलते हैं ना उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी होती है उसकी। जब मैं आपको एग्जाम्पल दे रही थी कि मुझे दस बीस रुपए की वेफर सामने वाले ने तीस तीस रुपए में बेच दिए, तो वहाँ पे मेरी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि मुझे इग्नोरेंट नहीं बनना था, मुझे हर एक चीज़ ढंग से देखनी चाहिए थी, मैंने उसे नहीं अपनाया, मैंने उसे फुलफिल नहीं किया, मैंने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को साइडलाइन कर दिया, जिसकी वजह से मेरे राइट्स ब्रीच हो गए। तो सेम चीज़ है यहाँ पे पियाली की भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती थी जो उसने पूरी नहीं की है, जिसकी वजह से अब वो कंप्लेंट फाइल करने में असक्षम है। Quality concession conscious sorry Must obtain cash memo, cautious consumer और ready to lodge complaint. Again ये तो बहुत सिंपल ही आंसर है कि भैया वो कैश मेमो लेना भूल गई थी, तो B will be the correct answer. ये गलती कर दी उन्होंने अपने पार्ट में। ये होती है रिस्पॉन्सिबिलिटी कंज्यूमर की, कभी भी कहीं से भी गुड्स खरीद के आते हो, कितने भी छोटे प्राइस का क्यों नहीं होता, पक्का वाला बिल लिया करो, कच्चा भी नहीं, पक्का वाला बिल, ठीक है। आई होप कच्चा पक्का बिल तो समझते हैं आप। चलिए नेक्स्ट है twenty six question, Piyali can not lodge a complaint against the shopkeeper, why? She do not have the right, she was aware of the fact, she do not have the cash memo, she was happy with the product. Piyali यहाँ पे कंप्लेंट फाइल नहीं कर सकती है किन कारणों की वजह से? क्योंकि वो खुश है प्रोडक्ट से, क्योंकि उसके पास कैश मेमो नहीं है, क्योंकि उसको फैक्ट, वो she is aware of the fact, fact के बारे में वो अवेयर है, कौन से फैक्ट के बारे में वो नहीं लिखा हुआ, और उसके राइट ही नहीं बनता। राइट तो बनता है, गलती तो उसके साथ हुई है, खुश भी नहीं है वो प्रोडक्ट के साथ, लेकिन उसके पास कैश मेमो नहीं है जिसकी वजह से वो कंप्लेंट फाइल नहीं कर सकती। Again a very simple question, very simple question. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 27, ये बोलते हैं under which act Piyali can seek to protect her rights being a consumer. Piyali कौन से कंज्यूमर, कौन से एक्ट के चलते हुए अपने राइट को क्लेम कर सकती है, किस राइट के चलते हुए वो प्रोटेक्शन सीक कर रही है? Consumer protection act 2019, consumer protection act 1968, the contract Indian contract act 1872, competition act 2002, and the right answer is consumer protection act 2019, latest वाला। चलिए नेक्स्ट है on which type of product is ISI marked use, mark use. जो आईएसआई का मार्क होता है, जो क्वालिटी का अश्योरेंस होता है, वो कौन से वाले प्रोडक्ट पे इस्तेमाल होता है? वो ज्वेलरी पे इस्तेमाल होता है, फूड प्रोडक्ट्स पे, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स पे, या फिर नन ऑफ the above पे? सिंपल सा समझ आना चाहिए था यहाँ पे, वो हीटर खरीद के आई है और वहाँ पे लिखा हुआ था आईएसआई मार्क्ड हीटर खरीद के आई है, तो मतलब वो इलेक्ट्रिक आइटम है ना हीटर, तो आंसर सेम होना चाहिए था। थोड़ा बहुत कॉमन सेंस भी लगाओगे, even if you are not like you haven't studied the chapter, तो भी तुमसे आंसर्स बन जाएंगे। ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन है, which consumer forum Sohini advise her to approach. Sohini ने कौन से वाले कंज्यूमर फर्म को अप्रोच करने के बारे में उसे बताया था? डिस्ट्रिक्ट कमीशन के बाद state commission, national commission, consumer association. भैया 8000 का केस है, कहाँ जाएगा? डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर कमीशन में जाएगा, क्योंकि बहुत छोटे अमाउंट का केस है। सबसे छोटे अमाउंट का केस कहाँ जाता है? हमारी फर्स्ट लेयर पे जाता है, जो कि होती है डिस्ट्रिक्ट कमीशन या फिर डिस्ट्रिक्ट फर्म भी बोलते हैं उसको। बड़ा केस होता तो स्टेट के पास जाता और, और बड़ा होता तो नेशनल के पास जाता। चलिए ओके फाइन, यहाँ से हमारे शुरू हो रहे हैं सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। अभी तक हमने कौन कौन से देख लिए? हमने एमसीक्यूज देख लिए, हमने असर्शन रीजन देख लिए, हमने इसके बाद केस बेस्ड क्वेश्चन देख लिए, लास्टली हम देखने जा रहे हैं सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, जहाँ पे आपके पास एक क्वेश्चन होगा और उसके बेसिस पे आपको रिप्लाई करना है लिख के, ठीक है। ये सबसे टाइम टेकिंग होते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा स्कोरिंग भी होते हैं, सबसे ज़्यादा मार्क्स इन्हीं में मिलते हैं और प्रेजेंटेशन यहीं पे मैटर करती है।
ये क्वेश्चन है, explain the concept of consumer protection and any three points of its importance from the point of view of consumer. Consumer protection की कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन कीजिए और कोई भी तीन पॉइंट्स और उसके मतलब कोई भी इंपॉर्टेंस के तीन पॉइंट्स आपको मेंशन करने हैं कंज्यूमर के पर्सपेक्टिव से। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, consumer protection हम सबको पता है और ऑब्वियसली इंपॉर्टेंस भी समझते हैं हम। चलिए आंसर डिस्कस करते हैं। It says Consumer protection refers to the steps taken to protect and promote the rights of consumers. Since long, consumers have been exploited in various ways, that is, for example, adulteration, misleading advertisement, uh, short weighing, etc. In recent years, there have been increasing awareness about among consumers about their rights. ये बोलते हैं कि consumer protection क्या चाहता है? Consumer protection चाहता है कंज्यूमर्स को प्रोटेक्ट करना। हमने देखा है पास्ट में कंज्यूमर के ऊपर बहुत सारे अत्याचार हुए हैं, कुछ अत्याचारों के नाम भी लिखे हुए हैं यहाँ पे, और उन अत्याचारों से निजात दिलवाने के लिए कंज्यूमर्स को हमने consumer protection की कॉन्सेप्ट लेके आए, ताकि हम कंज्यूमर्स को अवेयर बनाएं कि भैया तुम एक एक ज़माने में ना राजा हुआ करते थे इस मार्केट की, और आज भी तुम राजा हो, तुम हो तो मार्केट चल रहा है, तुम नहीं हो तो मार्केट चलेगा नहीं। सिर्फ सेलर्स के होने से कोई फ़ायदा नहीं है, अगर कंज्यूमर ही नहीं होगा, कंज्यूमर खरीदेगा ही नहीं तो मार्केट कैसे चलेगा। कोविड का टाइम याद है ना क्या हुआ था, सारी दुकानें बंद हो गई थी, क्यों? क्योंकि कंज्यूमर घर से बाहर ही नहीं निकल रहा था। तो ऐसे में ये बोलते हैं कि कंज्यूमर आज भी किंग है, कंज्यूमर की वजह से ही पूरा मार्केट चल रहा है, तो आपको वैसी ट्रीटमेंट भी मिलनी चाहिए, आपके साथ धोखाधड़ी नहीं होनी चाहिए, इसलिए आपको अवेयर बनाया जा रहा है। तीन अवेयर जो इंपॉर्टेंस है, फर्स्ट है कंज्यूमर अवेयरनेस, फिर है अनऑर्गेनाइज कंज्यूमर, और थर्ड है हमारा wide spread exploitation of consumer. ये बोलते हैं कि consumer protection की जो ये कॉन्सेप्ट है इसकी क्या ज़रूरत है, मतलब आपको क्यों लगता है ये इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट तो कंज्यूमर अवेयरनेस, क्योंकि हमारे यहाँ के कंज्यूमर जो हैं वो इग्नोरेंट हैं, वो ध्यान नहीं देते हैं, वो अपने राइट्स को खुद ही भूल जाते हैं, वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरा नहीं करते हैं, उनको पता नहीं होता एट टाइम्स कि उनके कुछ राइट्स भी बनते हैं। तो इन सब चीज़ों की वजह से ज़रूरत है कि उन्हें अवेयर बनाया जाए। तो consumer protection act provides required information related to rights and remedies available to the consumer. Consumer protection act उन्हें बहुत सारे राइट्स और रेमेडीज़ देती है, जिसकी वजह से वो उनको बताती है कि भैया तुम्हारा हक बनता है इन सब चीज़ों के बारे में वो करने का। It spreads awareness, ये अवेयरनेस स्प्रेड करती है so that the consumer will be able to know about the redressal agencies and can approach them whenever needed. इसलिए कंज्यूमर के साथ अगर कभी भी कुछ गलत होता है तो उसे पता होना चाहिए कि रिड्रेसल एजेंसीज बैठी हुई हैं और उनको वो ईजिली अप्रोच कर सकता है। मतलब अगर मेरे साथ कुछ गलत होता है बीइंग अ कंज्यूमर, मुझे पता होना चाहिए कि मुझे कहाँ जाना है, किसके पास कंप्लेंट फाइल करनी है, और कंप्लेंट फाइल करने के बाद क्या क्या मतलब क्या क्या उपाय हैं, क्या क्या रेमेडीज़ हैं जो मुझे मिल सकते हैं। ये सारे मुझे कहाँ से पता चले? Consumer protection एक्ट से पता चले।
सेकेंड है unorganised consumer. Consumers need to be organise in the form of consumer organisation which would take care of their interest. ये बोलते हैं यार कंज्यूमर्स ना बहुत ही स्कैटर्ड है, नो डाउट हर अगला इंसान इज अ कंज्यूमर, चाहे वो खुद सेल्स पर्सन क्यों ना हो, लेकिन वो भी कंज्यूमर है, क्योंकि वो एक ना दो सर्विस तो ले रहा होगा, एक ना दो गुड्स तो ले रहा होगा, तो वो भी कंज्यूमर है। लेकिन कंज्यूमर स्कैटर्ड हैं, इन्हें पता ही नहीं है दुनिया में क्या चल रहा है। इनको थोड़ा सा ना यूनाइट करके एक जगह लाने की आवश्यकता है ताकि ये एक दूसरे के हक के लिए खड़े हो सके। एक दूसरे के हक के लिए जब ये खड़े होंगे तो उससे फ़ायदा ये होगा कि कोई भी, कभी भी किसी कंज्यूमर को ये नहीं लगेगा मैं अकेला हूँ, उसको हमेशा समझ में आएगा नहीं यार मेरे साथ और भी लोग खड़े हैं, मेरे साथ ऐसे भी लोग हैं जिनके साथ कुछ गलत हुआ है और हम मिलके इस लड़ाई को लड़ेंगे और उस इंसान ने जिसने गलत किया है उसको सही करेंगे, सुधारेंगे। ठीक है, तो कंज्यूमर्स को ऑर्गेनाइज करने के लिए भी चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर है wide spread exploitation of consumer. Consumer is the reason for existence of business. Still, there is a lot of exploitation of consumer as businessmen use various unfair trade practices to cheat and exploit consumers. Consumer protection provides safety to black marketing, hoarding, uh, defective and unsafe uh, products, etc. ये बोलते हैं देखो यार, जो बात मैंने अभी बोली कि दो पूरा बिजनेस वर्ल्ड जो है वो कंज्यूमर की वजह से ही चल रहा है, क्योंकि कंज्यूमर नहीं होता तो बिजनेस वर्ल्ड का कोई सेंस नहीं बनता था। लेकिन फिर भी कंज्यूमर्स के साथ इतना गलत होता है, इतना गलत होता है, उनके साथ चीटिंग होती है, फ्रॉड होता है, मिलावट वाला सामान उनको दे दिया जाता है, ब्लैक मार्केटिंग में उनको बेचा जाता है। तो ये सारी चीज़ों से उनको कहीं ना कहीं थोड़ा सा you know बचाने के लिए, उनकी एक्सप्लोइटेशन को रोकने के लिए कहीं ना कहीं ज़रूरी है consumer protection एक्ट। ठीक है, तो ये तीन चीज़ें हैं, तीन इंपॉर्टेंस है। फटाफट इनका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं फ्रेम से बाहर हूँ, जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, फिर हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31। ये बोलता है explain any three points of importance of consumer protection from the point of view of the business. अभी हमने जो तीन पॉइंट्स पढ़े थे consumer protection के इंपॉर्टेंस के बारे में, वो हमने पढ़े थे कंज्यूमर के पर्सपेक्टिव से। अब यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है, सिमिलर नेचर का है, लेकिन ये पूछ रहे हैं बिजनेस के पर्सपेक्टिव से कि भैया बताओ बिजनेस के पर्सपेक्टिव से आपको क्यों लगता है कि consumer protection वाली चीज़ इंपॉर्टेंट है। बता देते हैं भैया, कोई दिक्कत नहीं है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो long term interest of business. देखिए कोई भी बिजनेसमैन जब अपना बिजनेस स्टार्ट करता है वो ये नहीं सोचता कि एक बार मेरा सामान बिक जाए उसके बाद तो मेरे को गंगा नहाने चले जाना है। नहीं, वो बार बार सामान लाना चाहता है, वो बार बार सामान बेचना चाहता है, वो बार बार प्रॉफिट कमाना चाहता है। तो अगर आप लोगों को ठगोगे, अगर आप कंज्यूमर्स को ही कंज्यूमर्स के साथ ही फ्रॉड करोगे तो कोई भी इंसान एक ही बार आपसे खरीदेगा, फिर आपने फ्रॉड कर दिया फिर तो वो दोबारा अपनी आपकी कभी उस पर चौखट पे आएगा नहीं, इवन अपने फ्रेंड्स को भी नहीं आने देगा, अपने घर वालों को भी नहीं आने देगा। यही होता है ना, मतलब अगर कभी-कभी मेरी आ, मेरे घर वाले आ, घर के बाहर वाले जो सांची पार्लर था उससे उस बंदे से लड़ाई हो जाती थी, मतलब कभी-कभी वो मुझे ढंग से वो नहीं करता था, एंटरटेन नहीं करता था, तो मैं अपने घर वालों को भी वहाँ पे नहीं जाने देती थी। मुझे लगता था चाहे दस नंबर जाना पड़े, चाहे दूर जाना पड़े सामान लेने के लिए, लेकिन इसकी शॉप पे तो नहीं जाना। तो ऐसा ही होता है जब आप किसी दुकानदार से फ्रॉड की वजह से थोड़ा सा डिटैच हो जाते हैं तो आप अपनी पूरी फैमिली, अपने फ्रेंड्स सबके सामने उनकी बुराई करके उनको हटाने की कोशिश करते हैं। तो इससे क्या होगा, बिजनेस चल पाएगा? नहीं चल पाएगा, क्योंकि बिजनेस की बैड रेपुटेशन बन गई है मार्केट में। So as a result of which अगर आपको चाहिए कि लंबे समय में आपको बिजनेस चलाना है, उसी मार्केट में टिके रहना है, लोग आपके पास बार बार आएँ, तो इसके लिए आपको कहीं ना कहीं कंज्यूमर्स को हमेशा खुश रखना पड़ेगा, उनके राइट्स के बारे में सोचना पड़ेगा, उनको क्या चीज़ की आवश्यकता है उसके बारे में सोचना पड़ेगा। तो वही चीज़ यहाँ पे मेंशन है, they say consumer is the foundation of the business. Consumer किसी भी बिजनेस के फाउंडेशन, मतलब किसी भी बिजनेस का फाउंडेशन है। Satisfied consumers not only bring repeated sales but also give positive feedback. जो सेटिस्फाइड कंज्यूमर्स होते हैं वो ना सिर्फ रिपीटेड सेल्स मतलब दोबारा दोबारा आके से, सेल करते करवाते हैं आपकी, बल्कि आपके बारे में अच्छा अच्छा बोल के पॉजिटिव फीडबैक दे के जाते हैं, which help the uh, which help to increase the customer base of business, जो कि मदद करता है कस्टमर बेस बढ़ाने में। In order to satisfy and retain consumers for long term, consumer protection is necessary. This facilitates long term profit maximization of the firm. अगर आपको किसी को मतलब बिजनेस को हमेशा चलाते रहना है तो आपको कस्टमर्स को रिटेन करना पड़ेगा, और कस्टमर्स को रिटेन करने का एक ही तरीका है, उन्हें सेटिस्फाइड रखिए, उन्हें कभी भी फ्रॉड मतलब उनके साथ कभी भी फ्रॉड मत कीजिए। सेकेंड है बिजनेस यूजेस सोसाइटीज रिसोर्सेज। देखिए जब हम किसी और के रिसोर्सेज इस्तेमाल करते हैं तो हमारे अंदर ना एक इम्प्लाइड ऑब्लिगेशन आ जाता है कि अब हमें इनके साथ अच्छा करना पड़ेगा। जो बिजनेसमैन होते हैं वो किसके रिसोर्सेज इस्तेमाल करते हैं? सोसाइटी के। अब सोसाइटी मतलब लोगों के, ठीक है। सोसाइटी किससे मिलके बनती है? लोगों से मिलके बनती है। तो लोगों के रिसोर्सेज जब तुम इस्तेमाल कर रहे हो, क्या बदले में तुम उन्हें धोखा देना पसंद करोगे? वैसे बहुत सारे लोग देते भी हैं, मैं ये नहीं बोलती बहुत मतलब सत्य सावित्रे होते हैं हर कोई इंसान की, नहीं हमारे को तो इतना दिया है सोसाइटी ने, हमारा देने का फ़र्ज़ बनता है, ऐसा बोलें, सब ऐसा नहीं करते। तो yes indeed there are few people जो फ्रॉड करने में बिलीव करते हैं, बट then again उनका बिजनेस उतना लंबा चल नहीं पाता है। तो जो समझदार है, जो अपनी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को जानता है, जो अपनी एथिकल वैल्यूज़ के अगेंस्ट खड़ा मतलब उनके साथ खड़ा रहता है, तो वो समझता है कि भैया मुझे बिजनेसमैन होते हुए अगर सोसाइटी के रिसोर्सेज को कंटिन्यूसली इस्तेमाल करना है तो मुझे सोसाइटी के लोगों को भी खुश रखना पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। हर एक ऑर्गेनाइजेशन, हर एक बिजनेस जो इस सोसाइटी में एस्टेब्लिश करता है खुद को, वो सोसाइटी की मदद से करता है, जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा। तो उसको कहीं ना कहीं लगता है कि वो सोशली रिस्पॉन्सिबल है उस सोसाइटी को आगे बढ़ाने के लिए, उसकी ग्रोथ के लिए, क्योंकि बिजनेस तभी ग्रो कर पाएगा जब सोसाइटी ग्रो करेगी। आप ऐसे मानिए, इंडिया में किसी एक बहुत अमीर इंसान ने कोई ऐसी ऐसी पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन खोली है जो बहुत महंगे प्रोडक्ट्स बनाती है, ठीक है, बहुत महंगे। अब ऐसे में अगर लोग उन प्रोडक्ट्स को अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे, क्या वो बिजनेस चल पाएगा?
किसी भी बिजनेस को चलने के लिए सोसाइटी के कस्टमर्स लगते हैं। अगर सोसाइटी में कस्टमर्स ही अवेलेबल नहीं होंगे, सोसाइटी में वो लोग, लोगों के पास पैसा ही नहीं होगा, उनकी उतनी ग्रोथ ही नहीं होगी, तो क्या वो बिजनेस चल पाएगा? बिल्कुल भी नहीं चल पाएगा। बिजनेस को चलना है तो उसको कस्टमर्स तैयार करने पड़ेंगे और कस्टमर्स को तैयार करने के लिए मतलब उनकी ग्रोथ के बारे में उसे सोचना पड़ेगा। सो बिजनेस बिजनेस की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। Then there is government intervention. ये बोलते हैं कि भैया देखो, जब तक तुम अच्छा काम कर रहे हो गवर्नमेंट तुम्हें दूर से देखेगी, खुश होएगी, तुम्हारी तारीफ करेगी, लेकिन जहां तुमने उल्टा काम करना शुरू कर दिया, गवर्नमेंट फट से आएगी, बीच में आएगी और तुम्हारे काम में बाधा बनने लग जाएगी, तुम्हारे काम में इंटरवीन करने लग जाएगी। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट का ये फर्ज बनता है कि वो अपने सिटीजन्स को प्रोटेक्टेड रखे, और अगर तुम इंडिया में रह के इंडियंस के साथ ही फ्रॉड करने के बारे में सोच रहे हो, उन्हीं की गलत चीज़ों के बारे में सोच रहे हो, उनके बारे में गलत सोच रहे हो, तो ऐसे में गवर्नमेंट तो इंटरवीन करेगी करेगी। तो जब तक तुम सही से काम करोगे गवर्नमेंट का कोई इंटरवेंशन नहीं रहेगा। जैसे ही तुम गलत काम करना शुरू कर दोगे गवर्नमेंट इंटरवीन करना शुरू कर देगी, जो कि तुम्हें पसंद नहीं आएगा। तो अगर तुम्हें चाहिए गवर्नमेंट तुम्हारे काम में इंटरवीन नहीं करे, जो कि हम बिल्कुल पसंद भी नहीं करते, हम जब कोई काम कर रहे होते कोई टोका टाकी करना शुरू करते तो हमें कितनी इरिटेशन होती है, और गवर्नमेंट की टोका टाकी नॉर्मल नहीं होती। गवर्नमेंट फिर अपने साथ बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस, बहुत सारी ऑब्लिगेशंस लेके आता है, तो उनकी टोका टाकी तो हम वैसे ही बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। So as a result of it आपको थोड़ा सा अगर गवर्नमेंट की इंटरवेंशन नहीं चाहिए तो थोड़ा सा बच के रहना चाहिए और सही काम करना चाहिए। ठीक है, ये थे चार पॉइंट्स। चलिए फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। वैसे तो इन्होंने तीन पॉइंट्स बोले थे और आप कोशिश कीजिएगा जिन क्वेश्चंस में तीन पॉइंट लिखे हो आप वहाँ पे तीन ही पॉइंट्स लिखें। यूजुअली टीचर्स कभी-कभी बोल देती हैं चार पॉइंट लिख दो, पाँच पॉइंट लिख दो, बट मैं वो रेकमेंड नहीं करती। मैं बोलती हूँ अगर तुम तीन लिख रहे हो, तीन ही ऐसे तसल्ली से लिखो कि सामने वाला वही पढ़ के खुश हो जाए कि भैया हाँ ये सेटिस्फैक्ट्री आंसर है, उसको चौथा पांचवा पॉइंट पढ़ने की ज़रूरत ही ना पड़े। ठीक है, चलिए इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। Now let's move to next question. Again ये केस बेस्ड क्वेश्चन है, थोड़ा आराम से पढ़ेंगे इसको। ठीक है, it says Aditi set up a company Dantik limited. Aditi madam ने हमारी कंपनी एक सेटअप की है जिसका नाम है Dantik limited, to manufacture toothpaste using herbs found in her village instead of chemicals that are hazardous to health. The package of the product was eco-friendly and had details like price, quantity, ingredients, directions for use and other relevant information. It also carries the contact details like address, phone number and email ID of Dantik customer services and, uh, consumer services and grievance cell. The toothpaste became very popular and she started getting orders from reputed traders. Identify and explain any two rights of consumers discussed above. Aditi जो है इन्होंने एक नई कंपनी शुरू की है जिसमें ये टूथपेस्ट बनाती हैं। किस चीज़ का इस्तेमाल करके? इनके विलेज में लोकली जो हर्ब्स अवेलेबल हैं उनका इस्तेमाल करके। ये केमिकल्स इस्तेमाल नहीं कर रही हैं, ऐसे केमिकल्स जो कि ह्यूमन हेल्थ के लिए क्या होते हैं, हजार्डस होते हैं, हानिकारक होते हैं। तो ये हर्ब्स का इस्तेमाल कर रही है।
इन्होंने जो पैकेजिंग करी है अपने प्रोडक्ट्स की वो इको फ्रेंडली तरह की है और उसमें प्राइस, क्वांटिटी, इंग्रेडिएंट, डायरेक्शन सारी चीज़ें मेंशन्ड है। एंड साथ ही साथ एड्रेस नंबर दिया हुआ है किसका, दांतिक consumer services and grievance cell, मतलब एक ऐसा सेल जो कि लोगों की कंप्लेंट्स को एंटरटेन करेगा अगर उन्हें प्रोडक्ट पसंद नहीं आता है तो। अब ऐसे में इनका टूथपेस्ट बहुत ज़्यादा फेमस हो गया और इनके पास काफ़ी बड़े-बड़े ट्रेडर्स से कॉल्स आ रहे हैं। आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है कंज्यूमर के दो राइट्स के बारे में, मतलब ऊपर की लाइनों में कंज्यूमर के दो राइट्स के बारे में थोड़ा बहुत हल्का फुल्का मेंशन किया गया है, आपको वो दो कंज्यूमर राइट्स के बारे में बताना है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है क्योंकि इस नेचर के क्वेश्चन हम पहले भी करके आए हुए हैं। तो आंसर है राइट टू सेफ्टी। जब इन्होंने बोला हजार्डियस टू हेल्थ, यहीं से आपको पकड़ लेना चाहिए था कि ये सेफ्टी के बारे में बात करने ही वाले हैं। ये बोलते हैं कि कोई भी कंज्यूमर जब भी कोई प्रोडक्ट खरीदता है तो उसका अधिकार बनता है कि उस प्रोडक्ट से उसे कोई भी हानि ना पहुंचे, जान मान की हानि ना हो उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट से। कंज्यूमर का ये अधिकार है, कंज्यूमर का ये राइट बनता है। तो राइट टू सेफ्टी में यही बोला जाता है कि कंज्यूमर्स कुछ भी प्रोडक्ट जब खरीद के आते हैं तो उनका ये राइट बनता है कि उस प्रोडक्ट से उन्हें हानि ना पहुंचे, उनकी हेल्थ के ऊपर कोई भी इम्पैक्ट ना आए, वो उनके लिए हजार्डियस ना हो। तो जब इन्होंने ये हजार्डियस वर्ड लिखा था, हेल्थ लिखा था, वहीं से आपको गेस मार लेना चाहिए था कि सेफ्टी की बात जरूर करेंगे। It says it means a consumer has right to be protected against the marketing of such goods and services that are harmful uh, to life and health. Thus, consumers are educated to use standardized goods such as electrical goods with ISI mark, food products with FPO mark, etc. As such goods would be an assurance of meeting quality specifications. ये बोलते हैं क्वालिटी अश्योरेंस चाहिए होती है तो आप मार्क्स देख सकते हो, जैसे आईएसआई मार्क आपको कहीं ना कहीं अश्योरेंस देता है कि भैया प्रोडक्ट अच्छी क्वालिटी का होगा, बेकार क्वालिटी का नहीं होगा, राइट। चलिए नेक्स्ट है हमारा right to be informed. Right to informed में ये बोलते हैं कि भैया देखो टूथपेस्ट के पैकेजिंग में प्राइस, क्वांटिटी, इंग्रेडिएंट्स क्या है, कैसा है, कब तक इस्तेमाल करना है, कंज्यूमर सेल का नंबर, ये सारी चीज़ें मेंशन थी। मतलब उन्होंने हर एक चीज़ को मेंशन किया है, हर एक चीज़ की इंफॉर्मेशन दी है। और जब हर एक चीज़ की उन्होंने इंफॉर्मेशन दी है तो ये राइट टू इन्फॉर्मेशन ही तो आपका कंप्लीट कर रहे हैं, राइट टू बी इन्फॉर्म्ड आपका कंप्लीट कर रहे हैं। A consumer has the right to get truer and complete information about the quality, price, contents, expiry date of the goods and services which he intend to buy. Therefore, the legal framework in India has made it compulsory to provide all such information on package of the product. अगर आप लोगों को नहीं पता तो ये गवर्नमेंट की तरफ से ऑब्लिगेशन है कि हर एक मैन्युफैक्चरर को प्रोडक्ट की पैकेजिंग के ऊपर मेंशन करना है एक्सपायरी डेट, एमआरपी क्या है, क्वांटिटी क्या है, इंग्रेडिएंट्स कौन कौन से इस्तेमाल किए गए, ये कंपल्सरी है, मतलब ऑब्लिगेटरी चीज़ है जो लोगों को करना ही पड़ेगा, आपकी मर्जी नहीं चलेगी उस चीज़ में, ठीक है। तो राइट टू बी इन्फॉर्म्ड बहुत अच्छे से उसने फुलफिल करने की कोशिश की है, तो ये भी यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक राइट जिसके बारे में मेंशन हुआ है।
चलिए, अगर एक और राइट पूछा होता ना तो हम यहाँ पे, मतलब अगर यहाँ पे टू की जगह थ्री राइट्स के बारे में लिखा होता ना, तो हम यहाँ पे इस वाले वर्ड का, इस वाले फ्रेज का रेफरेंस देते हुए राइट टू सीक रिड्रेसल या right to be heard, right to be heard लिख सकते थे, राइट टू बी हर्ड लिख सकते थे, क्योंकि यहाँ पे सुनने के लिए, सुनने के लिए मतलब कंप्लेंट सुनने के लिए इन्होंने अलग से सेल बनाया हुआ है, तो ये वाला भी राइट हम मेंशन कर सकते थे अगर क्वेश्चन में दो की जगह तीन राइट्स के बारे में मेंशन होता, बट उन्होंने क्योंकि दो ही राइट्स पूछे इसलिए हमने यहाँ पे दो ही राइट्स के बारे में मेंशन किया है। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसका भी, एंड then हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। ये बोलता है Sumit purchased an I S I marked washing machine of a famous brand M G from T G Electronics Limited. The shopkeeper asked him to wait for two days for installation of the machine. His friend Vivek was very fond of experimenting with new electric pro- products. He told Sumit that there is no need to wait for the company's representative to install the machine and that he could do it. So both of them installed the machine without following the manufacturer's instructions. Wow. Initially the machine worked effectively and the and the wash was good. ये ना ये काम मेरा भाई करता था बचपन में. But after two days, the machine started stopping in between uh, the wash cycle. Sumit and Vivek tried their best to start the machine but failed in their efforts. Sumit therefore approached T G Electronics Limited, which refused to provide any service on the plea that uh, the installation of the machine was not done by the company. Obviously. मैंने देखा इंडिया में ना कुछ कुछ लोगों को बड़ा कीड़ा है इस चीज़ का, मतलब जैसे ही वो इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स देखते हैं उनको लगता है खोल के देख लो एक बार या खुद सेट करके देख लो। यहाँ क्या हुआ है, दो दोस्त हैं, एक है सुमित, सुमित ने आईएसआई मार्क्ड वॉशिंग मशीन खरीदी है, ठीक है, किससे, एमजी एमजी ब्रांड की है और टीजी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड से खरीदी है। शॉपकीपर ने उसे बोला कि दो दिन वेट कर लो, इंस्टॉलेशन करा देंगे हम। मतलब ऑब्वियसली उस टाइम होगा, मतलब दिवाली का समय होगा, बहुत सारे लोग मशीन खरीद रहे होंगे, इंस्टॉलेशन के लिए कम लोग अवेलेबल होंगे, तो उन्होंने बोला दो दिन इंतजार कर लो, भेज देंगे बंदे को। बट ये थे तेज तरार, इन्होंने बोला नहीं हमसे दो दिन इंतजार नहीं होगा, हम तो खुद ही कर लेंगे, चलो भाई। तो his friend विवेक, मतलब जो इसका एक दोस्त था विवेक, जो कि एक्सपेरिमेंट करने में बहुत ही ज़्यादा विश्वास रखता था इलेक्ट्रॉनिक आइटम से, मतलब उसका खुद का तो कुछ नहीं गया, यहाँ पे सुमित के खेल लग गए इसके एक्सपेरिमेंट के चक्कर में। उसने सुमित को बोला कोई बात नहीं, हम वेट नहीं करते, हम क्या करते हैं खुद ही इंस्टॉल कर लेते हैं। चलो भैया, दोनों ने बैठ के इंस्टॉल कर ली, अच्छी भी चली, स्टार्टिंग में बढ़िया तरीके से इंस्टॉल हो गई, अच्छी चल रही थी, वॉश भी बहुत अच्छा था। लेकिन दो दिन के बाद कहीं ना कहीं वो वॉश साइकिल के बीच में रुकने लग गई और अब ये परेशान होने लग गए क्योंकि भैया मशीन तो ख़राब हो रही है। तो इन्होंने फिर कॉल किया टीजी इलेक्ट्रॉनिक्स को कि भैया आके देख लो एक बार या देखो क्या करना है। तो उन्होंने बोला सर इंस्टॉलेशन हमने नहीं करा तो हम तो आपकी इस कंप्लेंट को एंटरटेन करेंगे नहीं, सिंपल सी बात है।
ओके, अब जो क्वेश्चन यहाँ पूछे गए हैं, फर्स्ट है state the responsibility which Sumit had to fulfil as an aware consumer to get the services of the company. एक रिस्पॉन्सिबिलिटी जो कि सुमित को करनी चाहिए थी पूरी, बीइंग अ अवेयर कस्टमर, वो जो उसने नहीं की उसके बारे में लिखिए। Second, explain briefly any two rights which Sumit could have exercised had be he fulfilled his responsibility identified in part 1. और दो आपको ऐसे राइट्स के बारे में लिखना है जो कि सुमित को मिलते अगर उसने पहला जो क्वेश्चन है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला क्वेश्चन है, वो पूरा किया होता था। मतलब अगर उसने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाई हुई होती तो ऐसे सिनेरियो में इसको दो राइट्स ऐसे केस में क्या मिल सकते थे। ऐसे मानिए सुमित और विवेक ने खुद से इंस्टॉल नहीं किया, इंस्टॉलेशन होके गया है, ठीक है, तो ऐसे सिनेरियो में इनको दो अलग कौन से राइट मिल जाते हैं, ठीक है। और पहले का आपको आंसर लिखना है क्या कि इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या बनती थी। फर्स्ट तो है, as an aware consumer, the responsibility that Sumit should have followed is the following: manufacturer's instruction and user manuals carefully before using the product for safety. अच्छा, I forgot, इसमें एक और लाइन लिखी हुई थी, मैंने थोड़ा ध्यान नहीं दिया उस पर। रुकिए रुकिए, पहले उसे डिस्कस करते हैं। इन्होंने लिखा कि इन्होंने इंस्टॉलेशन किया without following the manufacturer's instructions. मतलब एक वो देते हैं ना हमेशा पेपर, उसमें चार पांच उसमें पेजेस होते हैं, उसमें सारा लिखा होता है कि इसको यहाँ फिट करना है, उसको वहाँ फिट करना है। तो वो वाला जो पेपर था इन लोगों ने उसे खोल के ही नहीं देखा, इन्होंने खुद से जहाँ पे जो चीज़ अटैच हो रही थी वो कर दी, ठीक है। ये एक बहुत बड़ी गलती करी इन्होंने। चलिए, तो ये बोल रहे हैं एज अ अवेयर कस्टमर इनको सबसे पहले तो वो इंस्ट्रक्शन किट को रेफर करना चाहिए था अगर ये खुद इंस्टॉलेशन करने के लिए बैठे थे। पहली बात तो इनको खुद करनी नहीं चाहिए थी, बट चलो ठीक है, अगर ये वेट नहीं कर सकते थे तो इन्होंने कर ली, कोई दिक्कत नहीं है। बट एटलीस्ट ये मैन्युफैक्चरर का जो इंस्ट्रक्शन किट था उसे तो पढ़ लेते भाई, वो भी नहीं किया तुमने। और दो जो राइट्स उसे मिल सकते थे अगर उसने पूरी वाली मतलब पहले वाली रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनाई होती, तो वो था राइट टू बी हर्ड, मतलब इसकी बात सुनी जाती, ये अगर अपनी कंप्लेंट रख रहा था तो सामने वाले को इसकी बात सुननी चाहिए थी। राइट टू सीक रिड्रेसल, मतलब इसको रेमेडी मिलनी चाहिए थी, ठीक है। तो ये दो राइट्स उसको मिलते अगर उसने पहले वाले उसमें अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाई होती तो। ओके, चलिए फट से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, जल्दी जल्दी ले लीजिए अब इसका। Okay, now let's move to next question, question number 34। ये है अनीता जी के बारे में। Anita purchased a book from Satish Book Stores. While reading the book, she found that 10 pages are missing. ये बचपन में बहुत होता था, मतलब जब भी मैं नई बुक्स लेके आती थी मैं सबसे पहले यही चेक करती थी कि पेजेस सही हैं, कई कई बार क्या होता है, दो दो पेजेस आपस में अटैच होते हैं, मुझे बड़ा मज़ा आता था उन पेजेस को खोलने में, वो सिजर्स लेके या हाथ से वो खोलने में। तो पहले तो मैं यही चेक करती थी। कई बार ऐसे होता है मिसप्रिंटिंग होती है, इस पेज का इस पेज पे आ जाता है, वो गलती से हो जाता है, और कई बार बाइंडिंग में दिक्कत होती है। तो ये सारी चीज़ें आपको पहले चेक करनी चाहिए। सेम चीज़ इनके साथ हुई है कि इन ये जो बुक खरीद के लाई है उसके दस पेजेस क्या है, मिसिंग है। She approach the seller of the book, इन्होंने अप्रोच किया, मतलब हिंदी बाद में बताती हूँ, पहले ये रीड कर देती हूँ। She approached the seller of the book and complained about the missing pages. The seller promised that if the publisher was ready to change the book, he would change the same. After a week, the seller informed Anita that the publisher had refused to change the book. Where can Anita file a complaint against the seller of the book? Give reason in support of your answer. Also explain who is a consumer as per Consumer Protection Act 2019. Okay, so basically क्या हुआ है, अनीता जी ने बुक खरीदी है जिसके 10 पेजेस मिसिंग है और इन्होंने सेलर भाई साहब को कॉल किया कि भैया मेरे तो 10 पेजेस मिसिंग है बुक में से। तो उन्होंने बोला मैडम कोई बात नहीं, मैं एक बार पब्लिशर से बात कर लेता हूँ, अगर वो बुक को रिप्लेस कर सकता है तो वो रिप्लेस कर देगा। तो इन्होंने बोला ठीक है। 10 दिन बाद उसने बोला कि मैडम पब्लिशर तो मान नहीं रहा है, उसने बोला मैं तो एक बार बिका हुआ सामान वापस लेता नहीं हूँ और उन्हें चेंज भी नहीं करता। तो ऐसे में आपको बताना है कि अनीता के पास क्या ऑप्शन है, वो अपनी कंप्लेंट कहाँ फाइल कर सकती है। आपको रीजंस देने हैं अपने आंसर के सपोर्ट में, और साथ ही साथ आपको ये भी एक्सप्लेन करना है कि कंज्यूमर कौन होता है according to consumer protection act 2019। 2019 act के अकॉर्डिंग कंज्यूमर कौन होता है, that you have to explain. देखिए, Anita can file a complaint against the book seller in the district commission. अब आप बोलेंगे मैम यहाँ पे दूर दूर तक अमाउंट तो लिखा ही नहीं हुआ था, तो आपने कैसे पता लगाया कि डिस्ट्रिक्ट कमीशन के पास ही जाना है, स्टेट कमीशन या नेशनल कमीशन के पास नहीं जाना? तो उसका बहुत सिंपल सा रीज़न है। आप ये देखिए कि प्रोडक्ट क्या है। प्रोडक्ट है एक बुक। एक बुक कितनी महंगी आ जाएगी, मतलब मैं मानती हूँ कुछ बुक्स होते हैं बहुत महंगी आती है, बट फिर भी कितनी महंगी, करोड़ में आती है कोई बुक? नहीं ना। हर एक बुक नॉर्मली 200, 400, 500, 700, 800, 1000, 2000, 3000, 4000, 7000, मतलब अगर वो एमबीबीएस की बुक होगी तो वो 7 या 10,000 की होगी, ठीक है, उसके बियॉन्ड तो नहीं जाएगी। अब ये केसेस फिर कहाँ जाएंगे? ये केसेस जाएंगे डिस्ट्रिक्ट कमीशन के पास। District commission is set up in each district by the concerned state government. District commission हर एक डिस्ट्रिक्ट में सेट किए जाते हैं, किसके द्वारा? स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। In district commission, those complaints can be filed in which the value of goods and services in the question along with the compensation claim does not exceed 1 crore. अच्छा, ये सारी चीज़ें मत लिखना, ठीक है, अमाउंट मत लिखना, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है अमाउंट लिखना अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने वाली चीज़ हो जाती है। ये चीज़ रहने देना, बस उतना लिखना कि डिस्ट्रिक्ट कमीशन के पास अनीता जा सकती है, ठीक है। उसके बाद कंज्यूमर को अगर डिफाइन करने की बारी आती है तो ये बोलते हैं under the Consumer Protection Act 2019 the term consumer has been defined as any person who buys the goods, who buys goods or hires or avail any service with consideration which has been paid or promised or partly paid and partly promised or under any system of deferred payment. It also includes any user of such goods with the approval of the buyer or any other beneficiary of the services when such goods or services are availed of with the approval of the person concerned, but does not include a person who avails such services for any commercial purpose. Simple terms में बोलूँ, बहुत भारी भरकम हो गया, I know. कोई इंसान जो गुड्स खरीदता है वो कंज्यूमर है। अगर उसकी इजाज़त से कोई और इंसान उस गुड्स को इस्तेमाल करता है वो भी कंज्यूमर है। और अगर वो इंसान जो इसकी इजाज़त से गुड्स इस्तेमाल कर रहा है बट फॉर कमर्शियल पर्पस, वो कंज्यूमर नहीं है। मतलब सेल्फ कंजम्पशन के लिए if you are using a product और service then in that scenario you are a consumer, ठीक है। लेकिन अगर आप उसे कमर्शियल पर्पस के लिए इस्तेमाल करें, यहाँ से खरीद के आए यहाँ पे बेचने वाले, तो इस सिनेरियो में आप कंज्यूमर नहीं है, ओके। एंड दूसरा, कंज्यूमर वो इंसान जिसने पेमेंट करी हो गुड्स खरीदते खरीदने के बाद, या फिर आधी पेमेंट करी हो आधी प्रॉमिस की हो बाद में कर देंगे, या फिर आधा प्रॉमिस किया हो मतलब प्रॉमिस ही किया हो कि बाद में आहिस्ता आहिस्ता करते रहेंगे पार्ट्स में। किसी भी वे में पेमेंट सिस्टम हो, किसी भी वे में कंसिडरेशन पेड हो, बस अल्टीमेटली हमें ये देखना है कि उसने गुड्स खरीदे हैं आपसे और सेल्फ कंजम्पशन या फिर किसी और के कंजम्पशन के लिए खरीदे, लेकिन कमर्शियल मोटिव इन्वॉल्व नहीं है। चलिए अब इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट एंड इसका भी ले लीजिए, और इसी के साथ हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि है क्वेश्चन नंबर 35। ये क्या बोलता है, छोटू सा क्वेश्चन है। ये बोलता है A shopkeeper sold you some spices, claiming that those were pure. Later, a laboratory test showed that those were adulterated. What precautions you should have taken before buying the products? एक शॉपकीपर है जिसने कुछ स्पाइसेस बेची और वो क्लेम करता था कि वो स्पाइसेस प्योर हैं। जब लेबोरेटरी में चेक हुआ तो पता चला अरे नहीं, तो इसमें तो बहुत मिलावट है। What precautions you should have taken before buying the products? आपको कौन-कौन से प्रिकॉशंस लेने चाहिए थे किसी भी प्रोडक्ट, मतलब ऐसे प्रोडक्ट को खरीदने से पहले। क्या बताना है आपको, कौन-कौन से प्रिकॉशन आपको लेने चाहिए थे ऐसे प्रोडक्ट को खरीदने से पहले। तो बस प्रिकॉशंस वाला क्वेश्चन है, डायरेक्ट आंसर होगा। It says while buying a product or service, a consumer should take the following precautions. First, see the name of product, the manufacturer's name and address. ये हम में से बहुत कम लोग देखते हैं। नाम देखना चाहिए आपको प्रोडक्ट का, मैन्युफैक्चरर का नाम देखना चाहिए और एड्रेस देखना चाहिए। Date of manufacture and date of expiry, ये शायद सब देखते हैं या फिर बहुत सारे लोग देखते हैं, मतलब वो पर्टिकुलर गुड्स कब बने हैं और एक्सपायर कब होने वाले हैं। नेट वेट, कितना वेट है, ये भी मैं नहीं देखती usually. Standardization mark, standardization mark like ISI mark, FPO mark, egg mark वगैरह जो मार्क्स आते हैं। मैक्सिमम रिटेल प्राइस ये मैं देखती हूँ, एमआरपी।
ये तो एक्चुअली मैं सबसे पहले ही देखती हूँ, कभी कभी नहीं देखती है ना, प्रीवियस उसमें ही तो मैंने बताया था मैंने नहीं देखा। Directions for using the product if any, अगर प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने की कुछ डायरेक्शंस लिखी हुई हैं उनको देखिए आप। See that the packet was properly sealed and not puffed, torn और इन अ बैड कंडीशन। हाँ, ये देख लेती हूँ कि पहले से पैकेट खुला तो नहीं हुआ है, फटा तो नहीं हुआ है, लीक तो नहीं है कहीं से, ये सारी चीज़ें भी आपको चेक करनी चाहिए। हमारे घर के जो बाहर वाले साची पार्लर वाले हैं वो बहुत बार ऐसे पैक मतलब सील फटी हुई वो सब करे हुए प्रोडक्ट्स को बेच देते हैं, तो आपको इन सब चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है उनके साथ। चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बहुत ही बेसिक नेचर का क्वेश्चन था। अगर ये 2 नंबर या 1 नंबर में आता तो इतना, इतना ठीक है पोर्शन लिखना, लेकिन अगर यही क्वेश्चन 3 नंबर या 4 नंबर में आता है या 6 नंबर में आता है तो आपको एक्सप्लेनेशन भी साथ में देनी पड़ेगी और, और भी चीज़ें ऐड करनी पड़ेंगी। तो थोड़ा सा जब क्वेश्चन पेपर में आप, अ, देखेंगे किसी भी नेचर का क्वेश्चन आएगा तो ये ज़रूर देख लीजिएगा कि कौन सा क्वेश्चन कितने मार्क्स का है, उसके अकॉर्डिंग ही लिखिएगा। चलिए नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 36। ये बोलता है Rahul Bajaj purchased a car for rupees 78 lakh from an automobile company. Later on, he found defects in its engine. Suggest to him the appropriate authority where he could file a complaint under Consumer Protection Act. जो राहुल बजाज है उसने 78 लाख रुपीस की कार ली है एक ऑटोमोबाइल कंपनी से। 78 लाख की कौन सी आती है? आती तो है, चलो कोई बात नहीं। Later on he found defects in its engine, बाद में उसको पता लगा कि इतनी महँगी गाड़ी लेने के बाद भी इसके इंजन में डिफेक्ट्स हैं। आपको सजेस्ट करना है उसको अप्रोप्रिएट अथॉरिटी जिसके पास वो जाके अपनी कंप्लेंट रेज कर सकता है under consumer protection act. Now आपको पता चल गया होगा इन्होंने seventy five, 78 लाख रुपीस यहाँ पे क्यों मेंशन किए हैं, क्योंकि उसके बेसिस पे आप डिसाइड करेंगे कि 3 लेयर जो 3 टायर हमारा मशीनरी है उसमें से कौन से वाले के पास आपको जाना है। So they say he can appeal before the district commission, as in this case such complaint can be filed whose claim is less than 1 crore. On receiving the complaint, the district commission shall refer the complaint to the opposite party. After being satisfied with the genuineness of the complaint, it passes orders such as remove the defects in the goods, return this and that. Okay, जो यहाँ पे मेन था वो ये था कि किसके पास जाना है, किसके पास जाना है, डिस्ट्रिक्ट कमीशन के पास जाना है। अब ये डिस्ट्रिक्ट कमीशन के पास जाएगा तो वो आगे क्या करेंगे, वो पहले तो प्रूफ वगैरह देखेंगे जो आपने लगाए होंगे, उसके बाद वो अपोजिट पार्टी को बताएँगे, वो ऑटोमोबाइल कंपनी को बताएँगे कि बेटा तुम्हारे अगेंस्ट केस आया, देख लो तुम थोड़ा सा। और फिर उसके बाद दोनों ही पार्टीज़ की बातें सुनने के बाद, और अगर कुछ लैब में भिजवा के टेस्ट वगैरह कराना है उन सब चीज़ों के बाद अगर लगता है कि हाँ इसकी गलती है ऑटोमोबाइल कंपनी की, तो उसको डायरेक्शन देंगे कि भैया रिमूव करके दो डिफेक्ट या नई गाड़ी दो इस बंदे को। और अगर प्रूव हो जाता है कि उनकी गलती नहीं है, इसी इंसान ने कुछ उल्टी हरकत कर दी जिसकी वजह से गाड़ी का इंजन ख़राब हो गया, तो फिर कुछ भी नहीं, मतलब केस खारिज कर दिया जाएगा। ठीक है, तो ये है इसका आंसर। फटाफट स्क्रीनशॉट लो।
और फिर हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 37। ओके, ये क्या बोलता है? It says Reena purchased a liter of refined oil which she doubted to be adulterated. Uh, she sent it to the laboratory, uh, test. She sent it for the laboratory test, which confirmed that her, her doubt was true. State 8 remedies that she can avail if the court is satisfied about the genuineness of her complaint. Or there are various remedies available to the consumer for redressing their grievances under the Consumer Protection Act 2019. अब यहाँ पे दो क्वेश्चंस दिए हुए हैं, लेकिन दोनों में सेम आंसर आएगा। और इससे आप ये भी समझना कि पहला जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो केस बेस्ड फॉर्मेट में है, मतलब उन्होंने एक केस स्टडी दे दी है छोटी सी आपको, जिसके बेसिस पे उन्होंने एक क्वेश्चन पूछा है, जबकि दूसरे वाला एक स्ट्रेट अवे क्वेश्चन था। ठीक है, दोनों में करना कुछ नहीं है, बस आपको रेमेडीज बतानी है। हुआ क्या कि रीना ने एक लीटर ऑयल परचेज किया और उसको लगा कि ये जेन्युइन नहीं है। कई बार देखने से पता चल जाता है ना, जैसे हम लोग घी लेके आते हैं तो कई बार घी ना बिल्कुल प्लास्टिक की तरह लग रहा होता है, तो उससे पता चलता है कि यार ये घी सही नहीं है, इसमें मिलावट की हुई है। तो ऐसे ही कुछ मिलावट वाला उसको सीन लग रहा था, तो उसने लैब में टेस्टिंग के लिए भेजा उस ऑयल को और पता चला कि हाँ एक्चुअली वो मिलावट वाला ही था। अब आपको 8 रेमेडीज़ बतानी है जो कि अवेलेबल हैं उसको इस पर्टिकुलर केस में, जहाँ पे वो अपनी कंप्लेंट रेस करेगी। स्ट्रेट अवे क्वेश्चन ही है, बहुत सारी रेमेडीज दी हुई हैं, कोई भी आर्ट उठा के लिख सकते हैं। It says if the consumer court is satisfied about the genuineness of the complaint, it can issue one or more of the following directions to the opposite party: to remove the defect in goods or deficiency in services, to replace the defective product with a new one free from any defect, to refund the price paid for the product. यहाँ पे आप मार्क कर सकते हैं, रिमूव करना डिफेक्ट, रिप्लेस करना प्रोडक्ट को, रिफंड करना पैसे, या उसके अलावा pay reasonable amount of compensation, punitive damages pay कर देना, डिसकंटिन्यू कर देना fair trade unfair trade practices को, हजार्डस गुड्स की सेल ना करना दोबारा से, विड्रॉ कर लेना, सीज करना ऐसे चीज़ों की मैन्युफैक्चरिंग को। ठीक है, ये सारे पॉइंट्स हमने बहुत ज़्यादा डिटेल में एग्जाम्पल्स के साथ पढ़े हुए हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप वो, अ, डिटेल्ड वीडियो देख सकते हैं, बाकी आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो इसका ले सकते हैं। ये बहुत ही स्ट्रेट अवे क्वेश्चन था, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, सिंपल सिंपल उन्होंने पूछ लिया, 8 रेमेडीज बता दो भैया हमें सिंपल सा। चलो अच्छा, 2-3 और भी हैं बट अब इसमें नहीं जा रहे हैं हम, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लो, अपन डायरेक्टली मूव कर रहे हैं आगे, क्योंकि उन्होंने 8 बोली थी, हमने ऑलरेडी पहले ही ज़्यादा बता दी हैं। ओके, ये बोलते हैं गोपाल, मोहन और Shyam are 3 friends having their separate small manufacturing units in an industrial estate. They are hard working and honest and undertake their respective production activities following the good practices of business. They use good quality raw materials and adopt standardized process.
They fix the prices of their products with a reasonable profit margin, but all of them are worried about the malpractices like manufacturing substandard, duplicate and defective goods by fellow manufacturers. Therefore, they decided to form an organization with a constitution of its own which is free from government interference. This organization would encourage consumers to strongly protest and take action against unscrupulous, exploitative and unfair trade practices of sellers. State three other functions which may be performed by this organization in addition to the mentioned above. Gopal, Mohan और श्याम तीन अच्छे दोस्त हैं, having separate small manufacturing units in an industrial estate. एक इंडस्ट्रियल एस्टेट में इन तीनों की अलग-अलग छोटी-छोटी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं। They are hard working, बहुत ही अच्छे से काम करते हैं, बहुत हार्ड वर्किंग है, ऑनेस्ट है अपने काम को लेके और अपनी प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ को बहुत ही अच्छे से करते हैं। They use good quality raw materials and adopt standardized process. ये अच्छी क्वालिटी के रॉ मटेरियल्स इस्तेमाल करते हैं और स्टैंडर्डाइज्ड प्रोसेस भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, मतलब इनकी प्रॉपर एक प्रोसेस बनी हुई है, उसी तरीके से काम करते हैं। They fix the prices of their products with a reasonable profit margin. ये अपने प्राइजेस, अ, ऐसे फिक्स करते हैं कि इनको एक रीजनेबल अमाउंट का प्रॉफिट मार्जिन मिल जाता है और रॉ मतलब जो कॉस्ट होती है वो भी निकल जाती है। But all of them are worried about the malpractices like manufacturing substandard, duplicate and defective goods by fellow manufacturer. But इन लोग की मतलब तीनों की जो टेंशन का मुद्दा है वो ये है कि जो इनके फेलो मैन्युफैक्चरर्स हैं, मतलब इनके साथ जो और हैं उस इंडस्ट्री का पार्ट, वो लोग कभी-कभी सब स्टैंडर्ड, डुप्लीकेट और डिफेक्टिव प्रोडक्ट्स बना के, अ, बेच के, अ, पैसा कमा लेते हैं और इनको नुकसान हो जाता है उसके चलते हुए। Therefore they decided to form an organization with a constitution of its own which is free from government interference. तो इन्होंने सोचा कि हम एक ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं जिसमें गवर्नमेंट इंटरफेरेंस नहीं होगा, खुद का ही हम कॉन्स्टिट्यूशन करेंगे। This organization would encourage consumers to strongly protest and take action against this and that. ये ऑर्गेनाइजेशन का मेन काम रहेगा कंज्यूमर को एक तो अवेयर बनाना और उनको इतना सक्षम बनाना कि वो अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस के अगेंस्ट काम, आ, आवाज़ उठा सके। आपको तीन और फंक्शंस बताने हैं जो कि ये ऑर्गेनाइजेशन पूरी कर सकता है, अ, in addition to the above mention, मतलब जो ऊपर लिखा हुआ है उसके अलावा तीन और फंक्शंस बताने हैं जो ये पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन करेगा। देखिए कुछ नहीं है, सिंपल सी बात है, तीन दोस्त थे, एक इंडस्ट्री में थे और एक इंडस्ट्री में उनके खुद की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स थे, बट उनको ये टेंशन थी कि बाकी सब ऊट पटांग सामान बेच के पैसे कमा लेते हैं और हम यहाँ पे मतलब अच्छे से गुड क्वालिटी प्रोडक्ट बनाते हैं, बट हमारा उसका इतना ज़्यादा वो ही नहीं हो पाता। तो ऐसे सिनेरियो में इन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन खोली है जिसमें ये बेसिकली चाह रहे हैं कंज्यूमर्स को अवेयर बनाना और उनको सक्षम बनाना, उनके राइट्स के लिए वो खड़े हो सके, ठीक है। अब आपको इस ऑर्गेनाइजेशन जो इन्होंने फॉर्म की है उसके बारे में अच्छी अच्छी बातें बतानी है कि इनके क्या-क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं। बहुत सिंपल सा वो है, ये किस तरह की ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म कर रहे हैं, ऐसी जो consumer protection के लिए काम करती है। Consumer protection के लिए काम करने वाली ऑर्गेनाइजेशन के और क्या-क्या काम होते हैं, बहुत सारे होते हैं, हमने पढ़े थे।
बस वही तो सारे लिखने हैं यहाँ पे। It says functions performed by consumer organization and NGOs are they provide legal assistance to consumers by way of providing legal aid, advice etcetera and seeking legal remedy. जब भी किसी कंज्यूमर को लीगल रेमेडी लेनी होती है तो ये लीगल एड प्रोवाइड करते हैं उन लोगों को। Carrying out comparative testing of consumer products in accelerated laboratories and publishing the results for the general benefits. ये बहुत बार लैब्स में सैंपल वगैरह टेस्ट कराते हैं और उनके जो रिजल्ट्स आते हैं, जो रिपोर्ट्स आती हैं, उन्हें पब्लिश भी करते हैं जर्नल्स में। NGOs and consumer organization conduct various training programs and workshops to educate the consumers about their rights and responsibilities. NGOs और consumer organization uh, के जो बहुत सारे conducts होते हैं, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स अरेंज करते हैं, वर्कशॉप्स अरेंज करते हैं ताकि ये एजुकेट कर सके कंज्यूमर को उनके राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में। चलिए दैट्स इट, तीन ही और इन्होंने मेंशन किए हैं, आप चाहें तो आप और भी लिख सकते हैं, बट अगेन देख लीजिएगा कितने मार्क्स का क्वेश्चन है, उसी के अकॉर्डिंग लिखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39। ये क्या बोलता है? ओके, यहाँ पे तीन अलग अलग क्वेश्चंस पूछे हैं लेकिन तीनों में वो पूछनी सेम बात चाह रहे हैं, ठीक है। पहले ये बोलते हैं suppose you are familiar with an organisation who is protecting and promoting the interest of consumers. In this context state some of the functions of such organisation. State any three functions performed by non-governmental organizations for consumer protection. What functions would you perform for the general benefit if you are running an NGO for consumer protection? Again, सब में वो क्या बोल रहे हैं कि एक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात हो रही है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात हो रही है। आपको बस ये बताना है ये कौन कौन से फंक्शंस करती है कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करने के लिए। अभी प्रीवियस जो क्वेश्चन था वो भी समवॉट ऐसा ही था। लेट्स सी इसमें और कोई पॉइंट्स हम मेंशन करेंगे कि नहीं करेंगे, ठीक है। सो ये तीनों क्वेश्चन बिल्कुल सेम नेचर के हैं, किसी भी वे से पूछे आपको आंसर सेम ही लिखना है। It says these are consumer organization or NGOs who are serving different sections of the society. Such organization perform the following function. First है making consumer aware of the rights and responsibilities. सबसे पहले तो ये लोगों को उनके राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में अवेयर करती है कि भैया तुम्हारे ये राइट्स बनते हैं, तुम्हें क्लेम करने चाहिए, तुम्हें ये चीज़ मिलनी चाहिए, वो मिलनी चाहिए। हम सब जानते हैं कि इंडिया में half of the population is illiterate, right. तो ऐसे में और इवन लिटरेट लोगों को भी अपने राइट्स के बारे में नहीं पता होता, तो उन्हें पहले अवेयर बनाना कि भैया ये मिले हुए हैं तुम्हें, मतलब गवर्नमेंट ने दिए हैं तुम्हें बाकायदा एक्ट के चलते हुए इतने राइट्स, तुम क्लेम कर सकते हो बहुत आसानी से, और साथ में कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी बनती हैं, वो भी पूरी करनी चाहिए तुम्हें। तो इन सब के बारे में अच्छे से बता देना, एजुकेट करना उन्हें रेमेडीज़ के बारे में कि सिर्फ तुम्हारे राइट्स नहीं है, बल्कि अगर उन राइट्स का वायलेशन होता है तो उसके बदले में तुम्हें रेमेडीज़ भी मिलती हैं, समटाइम्स कॉम्पनसेशन भी मिलता है, समटाइम्स तुम्हें डिफेक्ट रिमूव करके प्रोडक्ट मिल जाएगा, रिप्लेस हो जाएगा, बहुत सारी अलग अलग ऑप्शन है, तो रेमेडीज़ भी मिलेंगी। On behalf of the deceased consumer protest against uh, malpractices and fraud done by the producers or sellers. ये बोलते हैं कि आपको ये सारे बेनिफिट्स भी मिलते हैं कि इसमें आपको आ, कई बार जैसे प्रोड्यूसर्स वगैरह बहुत फ्रॉड कर देते हैं, मैन्युफैक्चरर फ्रॉड कर देते हैं बंदे के साथ, गंदी क्वालिटी का प्रोडक्ट दे देते हैं, तो उनके अगेंस्ट प्रोटेस्ट करना, उनके अगेंस्ट लीगल रेमेडी मतलब कंज्यूमर की तरफ से चलवाना, लीगल एड प्रोवाइड करना कंज्यूमर को, ये सारे बातें भी, मतलब ये सारे चीज़ें भी, ये सारे बेनिफिट्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं। ठीक है, तो ये कुछ अलग अलग ऑप्शंस हैं, फट से इनका स्क्रीनशॉट ले लो। बहुत ही छोटे छोटे से थे, मतलब आप ऐसे मानिए कि अगर ये एक नंबर या दो नंबर के लिए हद से हद क्वेश्चन आया हुआ है तो इतना एक्सप्लेनेशन, मतलब इतने पॉइंट्स काफ़ी होंगे, लेकिन अगर यही क्वेश्चन तीन नंबर का आया हुआ है तो आपको ये सारे पॉइंट्स जो है ना ये एक्सप्लेन करने पड़ेंगे। जैसे अभी मैंने एग्जाम्पल वगैरह दे के आपको एक्सप्लेन किया ना, वैसे ही आपको पूरा पूरा एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तीन या चार नंबर का क्वेश्चन आता है और छः नंबर का आया तो और ज़्यादा एक्सप्लेनेशन रिक्वायर्ड होगी। चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे। ये थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन है, आराम आराम से रीड करेंगे इसे। It says RO Youth Club organized the visit of its members to an old age home to inculcate the habit of social work among them. The visit revealed that the living condition of the inmates of the old age home were not hygienic. So the RO Youth Club members decided to clean the premises. During their cleanliness drive, they realized that the old age home also required pest control. But some of their some of the inmates of the old age home were reluctant for it because they believed that the pest control may create health problems for them. RO Youth Club therefore decided to provide ethical, safe and odorless uh, pest control. They showed it to the inmates of the old age home a pamphlet of the proposed pest control product, which promised easy, inexpensive and long-lasting pest control. The inmates happily agreed and the pest control was carried out. The effect of the pest control started wearing off after a fortnight. RO Youth Club contacted the pest control company, which kept on postponing their visit. After waiting for a month, RO Youth Club filed a uh, case in the Consumer Court. The Consumer Court was satisfied about the genuineness of the complaint and issued necessary direction to the pest control company. State any six directions that might have been issued by the court. इतनी बड़ी कहानी गाने के बाद क्वेश्चन इतना छोटा सा पूछा है, बताओ जरा, और वो भी बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया। सो, भैया एक आर ओ यूथ क्लब करके ऑर्गेनाइजेशन थी जो आ, बहुत सारी एक्टिविटीज़ करती रहती थी। एक बार ये ओल्ड एज होम में गई ताकि ओल्ड एज होम के साथ कनेक्शन मेंटेन कर सके, उन लोगों में भी you know society के टूवर्ड्स कुछ ना कुछ करना है, ऐसी हैबिट्स इनकलकेट कर सके। जब वो ओल्ड एज होम गए तो इन्होंने देखा कि वहाँ की हाइजीन की, मतलब वहाँ पे हाइजीन की काफ़ी दिक्कत थी, मतलब बुज़ुर्ग लोग ऑब्वियसली अपना साफ़ वाफ नहीं कर पाते थे घर वगैरह, तो इन लोगों ने वहाँ पे साफ़ सफाई की। साफ़ सफाई करते हुए इनको यहाँ भी ये भी समझ में आया कि बहुत सारे इंसेक्ट्स हैं, बहुत सारे कीड़े कीड़े मकोड़े, कॉकरोचेस, ये सब चीज़ें हैं, तो पेस्ट कंट्रोल रिक्वायर्ड है। बट वहाँ के इनमेट्स जो थे, वहाँ के जो बुज़ुर्ग लोग थे, वो पेस्ट कंट्रोल करवाने के लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि उनका मानना था कि पेस्ट कंट्रोल करने से कहीं ना कहीं उनकी तबीयत बिगड़ सकती है। आपने भी देखा होगा जब हम घर में पेस्ट कंट्रोल करवाते हैं तो दो से तीन घंटे तो हमें अपना नाक बंद रखना पड़ता है, मतलब कुछ मास्क वास्क लगा के रखना पड़ता है क्योंकि बहुत गंदी स्मेल आती है, या फिर आपको थोड़ा रेसिस्ट करना होता है। जैसे हमारे घर में जब पेस्ट कंट्रोल होता है तो हम यूजुअली आधे घर का पहले कराते हैं, आधे घर का बाद में कराते हैं, क्योंकि अगर जिस एरिया का आपने पहले करा दिया वहाँ पे आप अगर आवन जावन शुरू कर दोगे तो आपके लिए थोड़ा सा ऑक्सीजन लेना मुश्किल हो जाता है, थोड़ा सा वहाँ पे ब्रीदिंग प्रॉब्लम आ जाती है। सो इन लोगों को लगा ये तो वैसे ही बुजुर्ग हैं तो इनको तो और इशू हो सकते हैं। तो आर ओ यूथ क्लब ने इन्हें एक ऐसा पैम्पलेट दिखाया जिस पे लिखा हुआ था कि पेस्ट कंट्रोल अच्छा वाला है जिससे कोई तकलीफ़ नहीं होगी। तो ये सुनते ही दे अग्रीड कि हाँ चलो अगर ऐसा है तो करवा दो, कोई दिक्कत नहीं है। पेस्ट कंट्रोल कराया, पंद्रह दिन के अंदर अंदर फिर से कीड़े आने शुरू हो गए, मतलब पेस्ट कंट्रोल अच्छे से नहीं हुआ। तो ऐसे में इन्होंने पेस्ट कंट्रोल वाली कंपनी को फ़ोन किया कि भाई तुम्हारा तो बड़ा ही बकवास था जो भी तुम मिक्सचर लगा के गए हो, ये तो पंद्रह दिन में ही कीड़े मकोड़े आने लग गए। उन लोगों ने पोस्टपोन करना शुरू कर दिया कि हाँ कल आते हैं, कल आते हैं देखने के लिए, कल आते हैं मैडम, कल आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं, अरे ऐसे करना शुरू कर दिया। फिर एक दिन आया आर ओ यूथ वालों को गुस्सा और उन्होंने उनके अगेंस्ट कंज्यूमर कोर्ट में केस लगा दिया। कंज्यूमर कोर्ट में जब केस लगाया तो ये पता चला हाँ पेस्ट कंट्रोल वाली कंपनी की गलती है यहाँ पे। अब जो क्वेश्चन का आपको आंसर करना है वो ये करना है, state any six directions. Consumer court जो है वो पेस्ट कंट्रोल वाली कंपनी को कौन सी छह अलग अलग डायरेक्शंस दे सकता है वो आपको बताना है। कंज्यूमर कोर्ट कौन सी छह अलग अलग डायरेक्शंस दे सकता है पेस्ट कंट्रोल कंपनी को। सी फर्स्ट है रिमूव करना डेफिशिएंसी को, सेकंड है रिफंड करना प्राइस को, रीजनेबल अमाउंट देना कॉम्पनसेशन का, प्यूनिटिव डैमेजेस पे कर देना, रिमूव रिफंड रिपे करना, ठीक है वो लिखा हुआ है यहाँ पे, बैन कर देना ऐसी बेकार सर्विसेज को, या फिर एडिक्वेट कॉस्ट जो भी अग्रीव पार्टी ने सफ़र किया उनको वो पे करना। ऐसे छः अलग अलग, इनके अलावा और भी हैं और स्ट्रेट अवे ये क्वेश्चन भी बुक से ही पिक किया होगा, अगर आपने ये टॉपिक पढ़ा है तो आपको पता होगा। और अगर ये क्वेश्चन तीन नंबर के लिए आ जाता है या चार नंबर के लिए आ जाता है तो इतना कंटेंट कम पड़ेगा, आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा हर एक पॉइंट को, ठीक है। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, जितने भी नंबर का क्वेश्चन होगा उसी के अकॉर्डिंग आपको डील करना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 41 ये क्या बोलता है? ये बोल रहा है explain the three tier machinery under consumer protection act for redressal of consumers grievances. ये question when I was in my twelfth class तब भी पूछा गया था। ये क्वेश्चन मैं जब आपको ये चैप्टर पढ़ा रही थी तब भी मैंने आपको बोला था ढंग से पढ़ लेना, क्योंकि इससे क्वेश्चन फंसने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। ये क्वेश्चन एनसीईआरटी सॉल्यूशंस में भी आया, now this question is also there in your test paper. तो मतलब ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा इसको अच्छे से ही पढ़ के जाइएगा। Even when I was doing my C S तब भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो सी एस में भी अगर ये क्वेश्चन आने वाला है और जो बच्चे सोच रहे हैं सी एस करने का तो उनके लिए तो अच्छा है ना अभी से प्रिपरेशन करना। ओके, तो चलिए बहुत ही सिंपल आंसर है इसका।
हमें पता है सबसे पहले होता है डिस्ट्रिक्ट कमीशन, फिर होता है स्टेट कमीशन, फिर होता है नेशनल कमीशन, राइट। तो बस वही चीज़ को आपको एक्सप्लेन करना है। जैसे district commission, the state governments are required to establish a district commission in each district. हर एक डिस्ट्रिक्ट में स्टेट कमीशन, स्टेट गवर्नमेंट जो होती है वो क्या करती है, डिस्ट्रिक्ट कमीशन फॉर्म करती है। ये रिसीव करते हैं कंप्लेंट्स एक करोड़ से नीचे नीचे गुड्स एंड सर्विसेज की, जहाँ पे कॉम्पनसेशन का अमाउंट मिला के, मतलब गुड्स की और सर्विसेज की कीमत नहीं बल्कि कॉम्पनसेशन का अमाउंट मिला के एक करोड़ से ज़्यादा का नहीं बने case. On receiving the complaint the district court shall refer. जैसे ही कंप्लेंट रिसीव होती है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को, वो क्या करता है, वो सामने वाली पार्टी जो अपोजिट पार्टी होती है उसको इंटीमेशन भेजता है कि आपके अगेंस्ट कंप्लेंट आई है, लैब में कोई टेस्टिंग करानी होती है वो कराता है, और उसके बाद पूरा केस सुनता है, और अगर उसको लगता है कि हाँ केस जेन्युइन है, सही है, तो वो फैसला सुना देता है उसके अकॉर्डिंग। सेकेंड है हमारा state commission. State commission again state government द्वारा ही सेट किया जाता है और ये स्टेट की बाउंड्रीज के अंदर होता है। यहाँ पे एक करोड़ से लेके दस करोड़ तक के केसेस आते हैं। उसके बाद अगर कोई भी इंसान डिस्ट्रिक्ट कमीशन से खुश नहीं होता, डिस्ट्रिक्ट फर्म से खुश नहीं होता, तो वो अपनी अपील लेके भी स्टेट कमीशन के पास आता है। मैंने आपको इसी वीडियो में अपील का मतलब पहले बताया था, अगर आपको नहीं पता तो फिर थोड़ा रिवाइंड करके देख लो, ठीक है। तो 45 डेज के अंदर अंदर डिस्ट्रिक्ट कमीशन के जो फैसला है उसके अगेंस्ट अपील स्टेट कमीशन में लाई कर सकती है। नेशनल कमीशन की बात करें तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा सेट किया जाता है। ऐसी कंप्लेंट्स जो कि 10 करोड़ से ज़्यादा की होती है वो यहाँ पे फाइल की जाती हैं। अच्छा, यहाँ पे ना एक चीज़ मिसिंग है जो ये एक्सप्लेनेशन है, उसमें ये है कि प्रेसिडेंट होते हैं, दो मेंबर्स होते हैं, दो मेंबर्स होते हैं, चार मेंबर्स होते हैं। उन मेंबर्स में से दो मतलब दो में से एक विमेन होनी चाहिए, चार में से एक विमेन होने चाहिए, राइट। वो सारे पॉइंट्स यहाँ पे मिसिंग है, तो वो आप लिख लेना, ठीक है, वो लिखना ज़रूरी है। मतलब कॉम्पोजिशन, सारे कमीशंस की कॉम्पोजिशन, कॉम्पोजिशन लिखना इज़ इम्पॉर्टेंट, ठीक है, तो सारे वो लिख लेना। उसके बाद ये बोलते हैं कि स्टेट कमीशन से अगर कोई खुश नहीं होता तो तीस दिन के अंदर अपील लेके वो आ सकता है यहाँ पे, और अगर कोई इंसान नेशनल कमीशन से खुश नहीं होता तो फिर इनके अगेंस्ट, इनके फैसले के अगेंस्ट अपील लेके जा, जा सकता है सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है। चलो फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लो, अब इसका एंड then इसका। मैं एक और चीज़ बता देती हूँ यहाँ पे, और ज़्यादा प्रेजेंटेबल बनाने के लिए आप क्या कर सकते हो, आप ऐसा पहले डायग्राम ड्रॉ कर सकते हो। डिस्ट्रिक्ट कमीशन ज़्यादा होते हैं, स्टेट कमीशन कम होते हैं, नेशनल कमीशन, और उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट लिख देना। इसके पास जाएंगे, इसके पास जाएंगे, इसके पास जाएंगे, इसके पास कौन से केसेस लेके जा सकते हैं, इसके पास कौन से केसेस लेके जा सकते हैं, इसके पास कौन से केसेस लेके जा सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप मेंशन अगर ऐसे ही डायग्राम में कर दोगे ना, बहुत बेहतरीन लगेगा, वो बहुत अच्छा लगेगा। जहाँ पॉसिबल हो Business Studies में डायग्राम ड्रॉ कर देना, फ्लो चार्ट बना देना, बस। चलो इस पर्टिकुलर टेस्ट सीरीज का, इस टेस्ट पेपर का जो लास्ट क्वेश्चन है वो हमारा क्वेश्चन नंबर 42, ये क्या बोल रहा है देख लेते हैं।
ये बोल रहा है the Maharashtrian State Consumer Commission has asked Coca Cola, one of the international fizzy uh, drinks manufacturer, its bottler and distributor to pay 1 lakh in damages to consumer who found impurities in a bottle of soft drink that he had bought. Chandrasekhar Paradkar, a resident of Shankar Nagar area here, filed a complaint with the Nagpur District Commission seeking compensation of rupees 4 lakh after he found some solid objects inside a sealed bottle of soft drink. He had bought 6 various brands of this, uh, soft drink, 2 bottles each of Maaza, Coca-Cola and Sprite from a shop nearby his house. Based on that, uh, the district commission earlier gave a ruling after finding Coca-Cola, its bottlers, Superior Drinkers Private Limited and distributors Balaji Sales guilty of supplying drinks unfit for human consumption, which was upheld by the State Consumer Commission. The district commission had found objects resembling pieces of mosquito repellent mats floating inside the sealed bottle. मुझे ऐसा क्यों लग रहा है मैंने ये केस स्टडी आपको पहले पढ़ाया हुआ है। Having conducted the test by a public health laboratory, they found the drink unfit for human consumption. While giving its ruling, the, uh, the district commission relied upon the historic Donald versus Ste-, uh, Stevenson, uh, case, wherein heavy compensation had been awarded to a consumer who had found rusted nails inside a bottle of ginger beer. Okay. चलिए, तो महाराष्ट्र का जो स्टेट कंज्यूमर कमीशन है उसने कोका कोला के डिस्ट्रीब्यूटर और बॉटलर दोनों पे ही 1 लाख के डैमेजेस लगाए हैं और मैन्युफैक्चरर के ऊपर भी 1 लाख के डैमेजेस लगाए हैं। क्यों? क्योंकि उनसे किसी इंसान ने एक सॉफ्ट ड्रिंक की बॉटल खरीदी थी जिसके अंदर उसे क्या मिला, कुछ ऐसी चीज़ें मिली जो कि उसके अंदर नहीं होनी चाहिए थी, मतलब कुछ सॉलिड सब्सटेंस मिला, ठीक है। आ, ये इंसान का नाम है चंद्रशेखर और ये रहता है शंकर नगर एरिया में और उसने कंप्लेंट फाइल की थी नागपुर डिस्ट्रिक्ट कमीशन के पास 4 लाख का कॉम्पनसेशन मांगने के लिए। आ, इसने 6 अलग अलग ब्रांड्स की चीज़ें ली थी, जैसे कि 2 माजा ली थी, कोका कोला ली थी, स्प्राइट ली थी अपने घर के बगल वाली शॉप से। District Commission earlier gave a ruling after finding Coca-Cola, its bottler this and distributor this guilty of the supplying. जो डिस्ट्रिक्ट कमीशन था उसने मान लिया था कि हाँ उन लोगों की गलती है, ठीक है, और उसी चीज़ को अपहेल्ड किया स्टेट कंज्यूमर कमीशन ने। आ, इन लोगों ने जो सॉलिड सब्सटेंस देखा था वो बेसिकली इनके अकॉर्डिंग क्या था, रेपेलेंट मैट्स थे। वो मॉस्किटो किलर्स वाली रैट्स वो नहीं आती मैट्स जिसको जला के कुछ कुछ करते हैं, जला के नहीं मतलब उसको ऑल आउट में रखा करते थे। बहुत पुराने ज़माने की बात हो गई, शायद आप लोगों ने तो देखी भी नहीं होगी। ऐसे एक टिक्की टाइप्स होती थी, उसको जैसे ऑल आउट आज की डेट में कैसे आता है, बॉटल फॉर्मेट में आता है ना, लिक्विड होता है। पहले ऑल आउट की जो मशीन होती थी ना उसमें थोड़ा सा स्पेस होता था, आप वो टिक्की को उसके अंदर डालते थे और वो जलती रहती थी और उसकी वजह से मच्छर भाग जाते थे। सर्च करना यूट्यूब पे या फिर गूगल पे, आपको पता चल जाएगा मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रही हूँ। तो उन लोगों को लगा वही चीज़ है उसके अंदर, और अगर वो चीज़ है उसके अंदर तो मतलब ये तो ह्यूमन कंजम्पशन के लिए सही नहीं है ना। मतलब जिस चीज़ से आप मॉस्किटो मारते हो, अच्छा ह्यूमन मरेगा नहीं, लेकिन डायरिया जैसी बीमारी है तो उसको हो ही सकती है ना।
इसलिए थोड़ा सा ह्यूमन कंजम्पशन के लिए चीज़ ठीक नहीं थी, जिसके चलते हुए उन्होंने आ, मतलब जितने भी स्टेट कमीशन कंज्यूमर कमीशन है या फिर डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर कमीशन है, उन लोगों ने बोला कि भैया ये तो आपको कॉम्पनसेशन तो पे करना पड़ेगा, बट मांगे इसने चार लाख थे, मिले इसको एक लाख ही है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं मेन मुद्दे पे जो कि पूछ रहे हैं, with reference to the above case state the reliefs that could be given to an aggrieved consumer. Aggrieved मतलब ऐसा होता है जिसके साथ बुरा हुआ है, ठीक है। तो आपको state the relief, relief state करना है कौन कौन से इसको मिल सकते हैं। अगेन ये भी समवॉट सेम नेचर का ही क्वेश्चन है, जो हमने पहले आंसर्स पढ़े हैं बिल्कुल सेम ही है, बस यहाँ पे केस स्टडी डिफरेंट थी, ठीक है। तो यहाँ पे रिमूव हो सकता है डिफेक्ट, रिप्लेस कर सकते हैं डिफेक्टिव प्रोडक्ट को, रिफंड मिल सकता है, रीजनेबल अमाउंट का कॉम्पनसेशन मिल सकता है, प्यूनिटिव डैमेजेस के लिए पेमेंट मिल सकती है, डिसकंटिन्यू कर सकते हैं unfair trade practices, hazardous goods को सेल करने से, ऑफर करने से मना कर सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं, सीज कर सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग ऐसी चीज़ की, और even at the same time consumer welfare fund में भी पैसा डाल सकते हैं जिसका पैसा इस्तेमाल होता है कंज्यूमर्स की एजुकेशन लेवल को बढ़ाने के लिए, ठीक है, उनको अवेयर बनाने के लिए। करेक्टिव एडवर्टीजमेंट इशू करेंगे, pay adequate cost to the appropriate party. ये सारे रेमेडीज़ हैं जो अवेलेबल हैं, जो पे की मतलब जो इस्तेमाल किए जाते हैं ऐसे केसेस में। फट से इनका स्क्रीनशॉट ले लो। एंड दैट्स इट। ये टेस्ट पेपर यहीं पे खत्म होता है। 42 क्वेश्चंस थे, हमने 42 के 42 कर लिए। आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं। अगर आपने इस चैप्टर की वीडियोस नॉर्मल वाली नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, नॉर्मल वीडियोस देख लीजिए। और बाकी किसी भी चैप्टर का टेस्ट पेपर अगर अभी तक आपने सॉल्व नहीं किया है तो हर वीडियो के नीचे इस मतलब जो करंट चैप्टर चल रहा होगा उसका टेस्ट पेपर का लिंक भी है, एज वेल एज नेक्स्ट वाले चैप्टर का टेस्ट पेपर का भी लिंक है, ठीक है। तो दोनों को आप रेफर कर सकते हैं। साथ ही साथ हर एक चीज़ के लिए अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, आपको बस जाके सर्च करना है और उसको फॉलो करना है। वेबसाइट भी है अब तो हमारी। और साथ ही साथ हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए हमने Magnet Brains का हिंदी चैनल करके एक नया चैनल शुरू किया है, जिसको आप बेसिकली इस्तेमाल कर सकते हैं if you are Hindi medium student या फिर आप स्टेट बोर्ड स्टूडेंट हैं, ठीक है। साथ ही साथ आपको पता ही होगा Magnet Brains हर एक चीज़ में आज तो you know like तूफानी कर रहा है, तो इस तूफानी का आप भरपूर फ़ायदा उठाइए। कोई भी डाउट है, कोई भी कंप्लेंट है, वो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप्स भी अवेलेबल है अब तो आपके लिए, आपके डाउट सॉल्यूशन के लिए, तो आप उनको भी फॉलो कर सकते हैं। And that's it, thank you so much for watching this video.